Hello and a very good evening to all. Welcome to SSC abhinay maths and this is Radhika Gupta. I hope कि आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। तो भाई कैसे हो आप सभी, एक बार जल्दी से बताएंगे। आप लोगों को ऑडियो एंड वीडियो यहाँ पर क्लियरली आ रही है। तो आज के सेशन की शुरुआत करेंगे जिसमें आज हम बात करने वाले हैं फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन के बारे में, यानी कि पांच जगत का वर्गीकरण। यूजुअली हम देखते आए हैं कि मैम इस पूरी जीव विज्ञान के अंदर आपने हमें काफ़ी कुछ पढ़ाया कि पूरे मानव के अंदर क्या-क्या क्रियाएं चल रही हैं, कैसे-कैसे उनकी फिजियोलॉजी हो रही है, लेकिन आखिरकार ये मानव इस पूरे जीव विज्ञान में आता कहाँ है, या जितने भी जंतु हैं, जितने भी प्लांट्स हैं, ये छोटे-छोटे कीड़े मकोड़े, बैक्टीरिया, वायरस, फंजाई, ये सब कहाँ आते हैं, इनकी क्या प्लेस है, कब इनको देखा गया, कैसे इनका पता लगाया गया, इन सब की विशेषताओं को आज हम बात करने वाले हैं। तो सभी को नमस्कार है, गुड इवनिंग एंड आवाज़ एंड वीडियो सबको क्लियरली आ रही है आशा करूँगी। चलो भाई, राधे राधे, राम राम। तो आज के सेशन में सबसे पहले और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, हम लोगों को काफ़ी सारी चीज़ें एक्चुअली पता होती हैं, लेकिन कुछ बातें होती हैं जहाँ पर हम अभी भी कंफ्यूज हैं। जैसे हम पूरी बायोलॉजी पढ़ते आए, देखो बिल्कुल बेसिक से, जिसको बिल्कुल भी बायोलॉजी का बी भी नहीं आता ना, इस क्लास को थोड़ा सा समझने का प्रयास करना, बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो आप लोगों की यहाँ पर क्लियर हो जाएंगी। हाँ, आप थोड़ा सा ध्यान सिर्फ पढ़ाई के ऊपर, कल वाला टॉपिक सबको क्लियर था, ठीक है। कल वाला टॉपिक के ऊपर हमने जो क्वेश्चंस है उसकी प्रैक्टिस शीट आपको दे देनी है, तो वो आप उससे अपने क्वेश्चंस को भी प्रैक्टिस कर सकते हो। ऑल राइट, हाँ, अब जो नोट्स बनाना चाहते हैं वो साथ साथ में अपने रनिंग नोट्स भी बना सकते हैं, because ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है। यहीं से हम बात करेंगे। बहुत स्टूडेंट्स के मैसेजेस थे कि मैम किंगडम कब होगा, एनिमल किंगडम कब होगा। बेटा सारी चीज़ें होंगी और हर एक चीज़ को आपको क्लियरली इसमें बताया जाएगा। उनकी खोज, मतलब कोई तो होगा ना मैम जो आकर सबसे पहले इन सारी चीज़ों को ढूंढा होगा कि अच्छा तुम जानवर हो, अच्छा तुम इंसान हो, तुम पौधे हो, तुम प्लांट हो, मतलब किसी ने तो इन सब के बारे में सबसे पहली बार खोज करी होगी। कोई तो होगा जिसने विज्ञान की इस शाखा को यहाँ पर बनाया होगा, इसकी डिस्कवरी करी होगी। तो उसके लिए हम नाम देते हैं father of biology. Father of biology किसको कहा जाता है? अरस्तु साहब को यहाँ पर कहा जाता है, एरिस्टोटल, जीव विज्ञान के जनक किसे कहेंगे? अरस्तु साहब को कहेंगे। आज हम एक एक चीज़ को बिल्कुल बेसिक से क्लियर करते हुए चलेंगे, सो इसीलिए जो नोट्स बनाना चाहते हैं वो साथ साथ में अपने नोट्स भी यहाँ पर बना सकते हैं। बिल्कुल भैया, जीव विज्ञान के जनक के तौर पे इनको जाना जाता है। हमने अभी तक पूरे ह्यूमन के बारे में बात करी, हमने कहा भाई देखो एक छोटा सा सेल होता है, उस सेल के अंदर देखेंगे एक प्लांट का सेल है, एक जंतु का सेल है, लेकिन मैम कहाँ से इन सब की शुरुआत कहाँ से हुई है ना। तो अरस्तु साहब ने सबसे पहली बार इस पूरी विज्ञान की शाखा को देखा जिसको हम कहते हैं बायोलॉजी। बायोलॉजी वर्ड से ही हम क्या समझ पा रहे हैं कि मैम देखिए बायो प्लस लॉजी, दो वर्ड्स हैं इसके अंदर। बायो वर्ड आता है जीवित के लिए, ठीक है, किसी भी जीव लिविंग चीज की बात कर रहे हैं जो कि जीवित है, इंसान है, जानवर है, पौधे हैं। मैं किसी मार्कर, किसी बोर्ड, किसी मोबाइल फ़ोन, ऐसे नॉन लिविंग चीज़ की बात यहाँ पर नहीं करूँगी। तो जो जीवित है और लॉजी का मतलब होता है स्टडी, मतलब अध्ययन। तो आप क्या कहेंगे कि बायोलॉजी वर्ड का मतलब क्या है? It is the study of living things. किसका अध्ययन है ये? जीवित जीव का अध्ययन यहाँ पर कहा जाता है, जीवित जीव का अध्ययन, ठीक है, जीवित जीव का अध्ययन। तो बायोलॉजी की खोज करी अरस्तु साहब ने, इसको स्टडी ऑफ लिविंग थिंग्स के नाम से हम जानते हैं। अब इसी के अंदर हमने अलग-अलग सब डिविजन्स, अलग-अलग इसकी ब्रांचेस यहाँ पर बना दी। जैसे एक शाखा बनाई जिसके अंदर हम सिर्फ जानवरों के बारे में पढ़ रहे थे, एक शाखा बनाई जिसमें हम सिर्फ पादप या प्लांट्स के बारे में पढ़ रहे थे। तो यही काम यहाँ पर इसकी दो मुख्य ब्रांचेस जो हैं उनको बनाने के लिए किया गया। आप देखेंगे कि इस पूरी बायोलॉजी की अगर मैं बात करूं तो इसकी दो मुख्य शाखाएं आपको दिखाई देती हैं। सबसे पहली जिसको हम नाम देते हैं जूलॉजी, दूसरी जिसको हम नाम देते हैं बॉटनी। आप कहेंगे मैम एक और होती है, बिल्कुल होती है, लेकिन मेन दो शाखाएं हमें दिखाई देती हैं, जंतु विज्ञान व वनस्पति विज्ञान, ठीक है, जिसमें हम पादप का अध्ययन करते हैं या प्लांट्स का अध्ययन करते हैं। तो हमने इनको दो मेन ब्रांचेस के अंदर बांट दिया। देखो जो भी साथी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, चीज़ें आप लोगों को बिल्कुल बेसिक से कराई जा रही हैं, क्योंकि इस टॉपिक के अंदर हमें पूरा क्लासिफिकेशन पढ़ना है, ठीक है। आप बोलोगे मैम ये तो आपने बता दिया, लेकिन थोड़ा सा बेस स्टार्ट करेंगे वापस से, इसके बाद हम आएंगे अपने क्लासिफिकेशन के ऊपर। तो हमें पता चलना चाहिए कि आखिर चीज़ें किस प्रकार से हुई हैं। मैं तुम्हें बीच में से कोई टॉपिक उठा के पढ़ा दूँ ना मुझे मज़ा आता ना तुम्हें समझ में आएगा, क्या फ़ायदा ऐसे करने से। तो इसीलिए बिल्कुल बेसिक से। और जो भी साथी यहाँ पर नए जुड़े हैं, सेशन को शेयर कर देंगे अपने दोस्तों, भाइयों, बहनों तक, और जल्दी से जल्दी अपने सभी स्टूडेंट्स जितने भी यहाँ पर जुड़े हुए हैं नोट्स बनाने भी साथ में स्टार्ट कर देंगे। ये जो तुम लोग चैट बॉक्स में बैठ के वार्तालाप करते हो उसका कोई सेंस नहीं है, बेटा पढ़ लो, थोड़ा सीरियस हो जाओ, जीवन में कुछ पालो, सब बढ़िया ही बढ़िया है, वरना तो स्ट्रगल ही स्ट्रगल है। ऑल राइट, देखिए जिस टॉपिक में जितना इंपॉर्टेंट होता है ना उसको उसी हिसाब से करना चाहिए। कल भी हमने उसी टॉपिक के अंदर जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें आपके लिए थी वो सब पीडीएफ में आपको मिल जाएंगी। जो स्टूडेंट्स कह रहे थे क्लास में नोट्स नहीं बना पाए थे वो क्लास में अपने नोट्स बना सकते हैं, मतलब पीडीएफ से अपने नोट्स यहाँ पर बना सकते हैं। ऑलराइट, सो अगर मैं बात करूं जंतु विज्ञान की, आप नाम से समझ रहे हो ना, जंतु मतलब it is the study of animals. यहाँ पर सारे के सारे हम किसका अध्ययन करेंगे? एनिमल्स का। आप बोलोगे कि मैम जंतु का अध्ययन, जंतु का अध्ययन। अब बहुत ऐसे भी होंगे जो सोचेंगे अच्छा मैम ये क्या है फिर बॉटनी। बॉटनी होती है study of plants, study of plants यानी कि पादप का अध्ययन। जितने भी पेड़ पौधे आपको दिखाई देते हैं इनका अध्ययन यहाँ पर कहा जाता है। दोनों के अलग अलग जनक हैं। किसी ने जंतुओं के बारे में अगर खोजा तो इस जूलॉजी वाली ब्रांच के फादर कहे जाते हैं अरस्तु साहब, ठीक है। इन्होंने खूब सारा काम किया था, जितने भी एनिमल्स थे इनकी भी खोज यहाँ पर करी। अरस्तु हिंदी में, इंग्लिश में एरिस्टोटल। बॉटनी की बात करें तो इसके जनक कहे जाते हैं, इसके फादर या जनक कहे जाते हैं थियोफ्रेस्टस, थियोफ्रेस्टस, थियोफ्रेस्टस। हुआ क्या था कि देखो मैम, दोनों ने ना अपनी अपनी डिस्कवरीज करी, अपने अपने क्लासिफिकेशन दिए और अपनी अपनी एक एक किताब भी लिख दी। इन्होंने पूरा का पूरा प्लांट्स के बारे में पढ़ा था तो इन्होंने प्लांट्स के ऊपर एक किताब लिख दी। इन्होंने पूरे जितने भी प्लांट्स हैं उनके ऊपर अध्ययन किया कि अच्छा मुझे अलग अलग पेड़ पौधे दिखाई दे रहे हैं। अरस्तु साहब ने जितने भी जंतु हैं, जितने भी जानवर हैं, इनके ऊपर अध्ययन किया और इनको यहाँ पर जूलॉजी ब्रांच का डिस्कवरर या इनका फादर यहाँ पर कहा गया। इन्होंने भी एक किताब लिख दी जिसमें सभी जंतुओं के ऊपर इन्होंने बताया था। मुद्दा क्या होता है कि मैम देखो अरस्तु साहब तो बायोलॉजी के भी जनक हैं और इसके भी जनक हैं। इवन ऐसा नहीं है अरस्तु साहब को हम एक शाखा और है जिसका जनक कहते हैं, जिसे कहते हैं भ्रूण विज्ञान। आप अगर बात करेंगे इनकी तो ये फादर हैं किस किस के, एक बायोलॉजी के, दूसरा जूलॉजी जंतु विज्ञान जिसमें सिर्फ हम स्पेसिफिक जितने भी आपके एनिमल्स हैं उनकी बात कर रहे हैं, और तीसरा होता है एम्ब्रायोलॉजी यानी कि भ्रूण विज्ञान, ठीक है। तो इसके भी जनक इन्हीं को यहाँ पर कहा जाता है। तो याद रखना, ऐसा भी सवाल आपसे अगर पूछ ले कि भैया ये किस किस के जनक हैं तो आप यहाँ पर आसानी से बता सकते हैं। Is this clear?
कोई समस्या है इसके अंदर? अब बात करेंगे मैम, देखो ठीक है, इन्होंने इतना काम कर दिया, दो ब्रांचेस बढ़ गई, एक शाखा और हम यहाँ पर देखते हैं जिसे कहते हैं माइक्रो बायोलॉजी। क्या कहते हैं? बायोलॉजी की एक शाखा और होती है जिसको कहा जाता है सूक्ष्म जीव विज्ञान, लेकिन हम उसको मेजरली नहीं पढ़ते, मेजरली हम इन दोनों को देखते हैं, ये भी कंसीडर करी जाती है। इसे कहते हैं सूक्ष्म जीव विज्ञान। सूक्ष्म जीव विज्ञान का मतलब जितने भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, जितने भी आपके छोटे छोटे से बैक्टीरिया, वायरस, सूक्ष्म जीव दिखाई दे रहे हैं, इनका अध्ययन कहा जाता है माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, या फिर आप कह सकते हो सूक्ष्म जीव का अध्ययन। सूक्ष्म जीव का अध्ययन। सूक्ष्म जीव का मतलब जितने भी हमारे बैक्टीरिया, जिन्हें जीवाणु कहते हैं, वायरस बोले तो विषाणु, कवक, इन सब का अध्ययन यहाँ पर कहा जाता है। जितने भी छोटे छोटे सूक्ष्म जीव की कैटेगरी में आएंगे, बैक्टीरिया हो, वायरस हो, फंग, फंगस हो, प्रोटोजोआ हो, इन सब के अध्ययन को माइक्रोबायोलॉजी में पढ़ा जाता है। माइक्रोबायोलॉजी के जनक कौन है, सूक्ष्म जीव विज्ञान के जनक कौन है, तो उनको हम क्रेडिट देते हैं एंटनी वैन ल्यूवेनहॉक। हमने जब सेल पढ़ा था तो बात करी थी, पहला जीवित सेल, पहली जीवित कोशिका, फर्स्ट लिविंग सेल किसने खोज करी थी? ए वी एल साहब ने खोज करी थी। तो क्वेश्चन अगर बनता है कि भैया इसके जनक किसको कहा जाता है, तो आप यहीं पर नोट कर सकते हैं, इसके जनक एंटोनी वैन ल्यूवेनहॉक को कहा जाता है। ए वी एल या एंटोनी वैन ल्यूवेनहॉक साहब को कहा जाता है। बोलो किसी को कोई समस्या है इसके अंदर? बेटा ये सब आपको मिल जाएगा पीडीएफ abhinay maths एप्लीकेशन पे, आप लोग डाउनलोड करके उसको इजीली कर सकते हो अपनी अवेल, ठीक है, वहाँ से आप अपनी पीडीएफ ले सकते हैं। बोलिए किसी को कोई समस्या है इसके अंदर? तो बायोलॉजी की तीन शाखाएं हमने देखी। फर्स्ट वन जिसे हमने बोला जूलॉजी, दूसरी बॉटनी और तीसरी माइक्रोबायोलॉजी, ठीक है। ये सब किसकी हैं? हमारे जीव विज्ञान की अलग अलग शाखाएं दिखाई दे रही हैं। एक सवाल आ जाता है यहाँ से कि भैया अरस्तु साहब की लिखी हुई किताब कौन सी है जिसके ऊपर इनको जितने भी एनिमल्स हैं उनकी सारी जितनी इन्फॉर्मेशन इनको समझ में आई थी, इन्होंने कहा ढेर सारे एनिमल्स हैं, मैं कैसे पता करूं कि इनमें कौन सा क्या है, तो इन्होंने उन सबको एक किताब में लिख दिया। उस किताब का नाम पड़ा हिस्टोरिया एनिमेलियम, मतलब हिस्ट्री ऑफ एनिमल्स, या जितने भी जंतु हैं उन सब का जो बेसिक पूरा इन्फॉर्मेशन है वो वहाँ पर उस किताब में उपस्थित था। ऐसे ही इन्होंने एक काम किया, थियोफ्रास्टस साहब ने, इन्होंने भी एक किताब में, क्योंकि इन्होंने प्लांट्स के ऊपर अध्ययन किया था, तो इन्होंने एक बुक लिखी जिसके अंदर सभी प्लांट्स के बारे में इन्होंने लिख दिया, यानी कि उस किताब को नाम दिया गया हिस्टोरिया प्लांटेरम। प्लांट्स के ऊपर थी तो प्लांटेरम, एनिमल्स के ऊपर थी तो एनिमेलियम। तो दोनों की ही किताबों को अपन याद रखेंगे। बुक, ठीक है, अरस्तु साहब ने कौन सी किताब लिखी थी? हिस्टोरिया एनिमेलियम।
हिस्टोरिया एनिमेलियम। इसी प्रकार से थियोफ्रेस्टस साहब ने जो बुक लिखी थी उसका नाम था हिस्टोरिया प्लेंटेरम। हिस्टोरिया प्लेंटेरम। देखो इस चैप्टर को पढ़ने के बाद ना तुम्हारे आधे से ज़्यादा मन के डाउट्स क्लियर हो जाएंगे, जो हमेशा से तुम मन में एक धारणा पाले बैठे हुए थे कि मैम कहाँ कवक आएगा, कहाँ जीवाणु आएगा, ये बीमारी कहाँ से हो रही है फंगस की, ये वायरस कहाँ से आ रहा है, ये सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। इसलिए थोड़ा सा ना पेशेंस बना के और ध्यान से सिर्फ टॉपिक पे ध्यान दे लो। तुम्हारी इंटरनली जितनी दिमाग में खुराफात चलती रहती है वो बाद में भी बनेंगी, लेकिन पहले टॉपिक को समझ लो, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, एक एक करके अपन सब कुछ पढ़ेंगे। तो हमने दो किताबों के बारे में जाना, एक अरस्तु साहब ने लिखी और दूसरी थियोफ्रेस्टस साहब ने लिखी थी। आप अगर देखेंगे तो जितना भी वर्गीकरण आपको दिखाई दे रहा है इसके अंदर अरस्तु साहब ने अपनी हिस्टोरिया एनिमेलियम नाम की ये बुक जो है इसको लिखा था। ये अरस्तु साहब है, इन्हीं को father of biology, father of zoology और फादर ऑफ एम्ब्रायोलॉजी यहाँ पर कहा जाता है। मतलब जीव विज्ञान के भी, जंतु विज्ञान के भी और भ्रूण विज्ञान के भी जनक। इसी प्रकार से आए थे आपके थियोफ्रेस्टस साहब, इनकी भी किताब आई थी जिसका नाम क्या पड़ा, हिस्टोरिया प्लांटेरम नाम पड़ गया। बोलो कोई समस्या यहाँ तक? ज़्यादा इसमें डेप्थ में नहीं पूछेगा, अगर पूछेगा भी तो इन्हीं किताबों के नाम पूछ लिया जाएगा और किसके जनक कौन है, इतना अपने को याद करके जाना है कि कौन पादप विज्ञान के जनक है, कौन जंतु विज्ञान के जनक है। अब देखो एक सवाल जो मन में आता है और आ चुका है कि मैम एक बात बताओ, आपने अब तक सारे इंसानों के बारे में पढ़ाया, आपने कहा मानव के अंदर ऐसा पाचन होता है, ऐसा श्वसन होता है, ऐसा सर्कुलेशन होता है, मगर मैम इसका जनक या इनकी अलग से हमारी अध्ययन कहाँ है, हमारी जो ब्रांच है वो कहाँ है? बेटा इंसान भी एक जानवर ही है, इस बात को यकीन मानो तुम्हें एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा। ठीक है, आपको अच्छा लगे चाहे बुरा लगे, लेकिन इंसान जानवरों से ही इवॉल्व होकर के आया है। हम अगर बात करें इंसानों की तो पहले चिंपैंजी गोरिल्ला जैसे दिखाई देते थे, पहले के जो इंसान थे वो झुक करके चलते थे, जानवरों की तरह दिखते थे, ठीक है, और उसके बाद उनकी कमर भी बेंड रहती थी, फिर धीरे धीरे करके एवोल्यूशन हुआ, उनकी कमर सीधी हुई, उनके पास पूंछ थी, वो पूंछ गायब हो गई। तो बहुत सारे ऐसे सिम्टम्स आपको दिखाई देंगे जो पहले हम कैसे थे, गोरिल्ला चिंपैंजी जैसे दिखाई देते थे, फिर हमारा क्या हुआ, एवोल्यूशन हुआ, विकास हुआ और उसके बाद हम बदल गए एक कंप्लीट सीधे इंसान के अंदर। जब आप मानव की बात करते हो तो हमारी भी एवोल्यूशन की एक साइकिल है। हम ऐसा थोड़ी कि शुरुआत से कि पहला आदमी एडम आया आदम जिसको हम कहते हैं, तो शुरुआत से ऐसा ही था नहीं, पहले ड्रायोपिथेकस, रामापिथेकस, ऑस्ट्रेलोपिथेकस बने, फिर होमो हैबिलिस, उसके बाद निएंडरथल आए, फिर होमो इरेक्टस हुए। मतलब अलग अलग धीरे धीरे करके हमारे अंदर भी कुछ कुछ चेंजेस आते गए और चेंजेस के साथ साथ फिर हम आज के टाइम में जो हैं होमो सेपियंस जिसको कहा जाता है, वो मॉडर्न मैन, वो अब जा कर के कहीं बना है। पहले हमारे दिमाग की कैपेसिटी भी इतनी नहीं हुआ करती थी, पत्थर घिस घिस करके आग बनाते थे, है ना। तो पहले की कहानी कुछ और थी, लेकिन धीरे धीरे करके कहते हैं ना जानवर ही रहा है इंसान। बात अलग है कि अब भी कुछ ऐसे इंसान होते हैं जो हरकतें नहीं छोड़ते हैं अपनी। तो इसीलिए कहते हैं हमारा इवोल्यूशन कहाँ से हुआ है, हम इंसान जो हैं बने हैं स्ट्रेट, सीधे खड़े होकर सीधे चलने वाले, वो मानव इंसान बेसिकली जानवरों के अंदर से ही दिखाई दिया है इवॉल्व होता हुआ। तो हमारा अध्ययन भी एनिमल्स के अध्ययन यानी कि जूलॉजी के अंदर आता है। तो जब भी आप ह्यूमंस की स्टडी करते हो वो भी जूलॉजी नाम की शाखा, जंतु विज्ञान नाम की शाखा के अंदर देखी जाती है। तो केवल जानवर नहीं होंगे उसमें, केवल जानवर नहीं होंगे इसके अंदर। जब भी हम बात करेंगे जूलॉजी के बारे में, ठीक है, तो जूलॉजी में दोनों ही आएंगे, एनिमल्स भी आते हैं और ह्यूमंस भी आते हैं। मुद्दा तो वही है कि मैम मानव है तो जानवर ही, बोलो कोई समस्या। इन चीज़ों को जब तक दिमाग में क्लैरिटी ना हो ना तब तक ये कंफ्यूजन बनाती रहती है कि नहीं यार ऐसा कैसे हो गया है ना, हम क्यों अपने आप को जानवर बोले, हमारे पास पहले पूंछ थी, गायब हो गई, अब इसका कोई काम नहीं है तो वो गायब हो गई। तो बहुत सारे ऐसे ट्रेड्स आपको दिखाई देंगे, पढ़ लो पढ़ लो, बात समझ में आई सबको। तो हमारे मुख्य तौर से ये फादर ऑफ बॉटनी और फादर ऑफ जूलॉजी कहे जाते हैं। अब आता है कि मैम देखो ये दोनों तो आ गए, मगर एक साइंटिस्ट और आए थे जिन्होंने ये देखा कि यार एक बात बताओ, इतने सारे स्पीशीज़ आपके यहाँ पर दिख रहे हैं, एनिमल्स भी हैं, प्लांट्स भी हैं, यार इनको कुछ व्यवस्था बनाओ। अब अगर तुम अपने घर में जाओगे और घर पूरा अव्यवस्थित है, ठीक है, कोई भी सामान कहीं पर भी बिखरा हुआ है, क्या तुम्हें अच्छा लगेगा? नहीं। तुम्हारे मन में आएगा यार सब चीज़ अपनी जगह पर होनी चाहिए, सब चीज़ सेट होनी चाहिए। बिखरी हुई ज़िंदगी से अच्छा है ज़िंदगी को थोड़ा सा संवार लिया जाए, थोड़ा सा व्यवस्थित कर लिया जाए। ऐसे ही व्यवस्था बनाई कैरोलस लीनियस साहब ने, जिन्होंने दिया वर्गीकरण, जिन्होंने कहा कि भैया वर्गिकी नाम की एक शाखा बनाते हैं जिसके अंदर हर चीज़ को व्यवस्थित तौर पे क्लासिफाई हम कर सकते हैं। तो वहीं से हमारा जो क्लासिफिकेशन वर्ड है, जो वर्गीकरण वर्ड है, वो यहाँ पर शुरू होता है। उन्होंने अलग-अलग तरीके से चीज़ों को देखा कि चलो अगर मेरे सामने कोई भी ऐसी चीज़ है जो मुझे नहीं पता क्या है, तो पहले मैं उसको समझूंगा कि ये पेड़ है या ये जानवर है, ठीक है, मैं मतलब उसका बेसिक कैरेक्टर देख के पहले समझूंगा। या मान लो तुम्हारे सामने एक छोटा बच्चा है 3 साल का और एक बूढ़ा आदमी है, तो तुम देखोगे ना यार ये तो छोटा सा दिख रहा है, ये बड़ा बूढ़ा सा दिख रहा है, इसकी शक्ल पे झाइयाँ आ रखी हैं, ये सीधा नहीं चल पा रहा, ये छोटा बच्चा इसकी स्किन बहुत ज़्यादा ग्लो कर रही है। तो आप कुछ कैरेक्टर्स देखोगे और समझोगे अच्छा ये बच्चा है, अच्छा ये बूढ़ा है, भले ही तुम्हें नाम ना पता हो, ठीक है।
कुछ उसी प्रकार से धीरे धीरे करके जब वर्गीकरण हुआ तो वहाँ पर भी कुछ ऐसी ही स्टेजेस में हम सबसे पहले लोगों को क्लासिफाई करना सीखे कि सबको वर्गीकृत तो करो कि ये जानवरों में आ रहा है या ये प्लांट्स में आ रहा है। फिर हमने उसे पहचाना कि अच्छा इसके कुछ विशेषताएं ऐसी हैं, इसको इसमें डाल देते हैं, इसको प्लांट्स के अंदर रख देते हैं, इसकी कुछ विशेषताएं इन जैसी मिल रही हैं, इनको एनिमल्स में रख देते हैं। ठीक है, ये इंसान है, ज़रूर नालायकी करेगा, ये पढ़ाई नहीं करेगा, एग्जाम नहीं देगा, तो ये इंसान है, इसको पकड़ के ह्यूमन्स की कैटेगरी में रख देते हैं। तो ऐसी कुछ विशेषताएं हमें धीरे धीरे करके समझ में आई, दिखाई दी, और उसके बाद फिर हमने उनका नाम देना शुरू कर दिया कि अच्छा चलो ये अगर आ, मानव है, इसकी कैरेक्टर्स ऐसे हैं तो इसका कुछ नाम दे दिया जाए, तो इसको हमने मानव कह दिया। इसके बाद जानवरों को अपना नाम मिला, प्लांट्स को अपना नाम मिला। तो तीन अलग अलग स्टेजेस में हम इस पूरे वर्गीकरण को देखेंगे। पहचानोगे सबसे पहले, पहचान के उसकी विशेषताओं को ढूंढोगे और उसके बाद उसको नाम देने का काम यहाँ पर आप कर सकते हो। तो वर्गीकरण नाम की एक शाखा बनी जिसको बनाने वाले कौन थे, हमारे कैरोलस लीनियस साहब देखे गए। ठीक है, ये वही है जिन्होंने हमें हमारे नाम दिए, जिन्होंने पहचान करी और वर्गीकरण करना शुरू करा। तो ये कैरोलस लीनियस के ऊपर भी कई बार आपसे पूछा जाता है। तो यहाँ पर लिखेंगे नेक्स्ट द ब्रांच, जिसको हम कहते हैं टेक्सोनॉमी, वर्गिकी, टेक्सोनॉमी। ठीक है, टेक्सोनॉमी मतलब देखो कहीं ना कहीं आप एक छोटी सी चीज़ को लेके चल रहे हो, एक छोटे से वर्ड को लेके चल रहे हो और उसका नामकरण कर रहे हो। तो टेक्सोनॉमी है जिसको हम कहते हैं भैया चीज़ों को वर्गीकृत करना, ठीक है, या उनका वर्गीकरण करना। ये विज्ञान की ऐसी शाखा है जिसमें आप तीन चरणों के द्वारा, तीन स्टेजेस के द्वारा लोगों को पहचानोगे और उनका अल्टीमेटली नाम देना शुरू कर दोगे। तो टेक्सोनॉमी एक छोटा सा बिल्कुल बेसिक अगर मैं लेके चलूँ तो टेक्सा यूनिट जो होती है इसकी, टेक्सा मतलब एक रैंक, या आप कह सकते हो कि भैया एक पर्टिकुलर विशेषता जिसके थ्रू मैं उसको पहचान सकता हूँ, और नॉमी मतलब नॉमनक्लेचर यानी कि नामकरण। ठीक है, तो कैसे करके इन्होंने यहाँ पर नाम दिए, क्लियर। तो वर्गीकरण के अंदर हम तीन चरण देखेंगे। सबसे पहला आप क्या करोगे, कैरेक्टराइजेशन, ठीक है, आइडेंटिफिकेशन, और तीसरा नॉमनक्लेचर। तीसरा है नॉमनक्लेचर। मतलब आपने क्या करा, इनकी विशेषता का पता लगाया, फिर आपने इनको पहचाना, फिर आपने इनका नामकरण किया। ठीक है, इन तीनों के तहत हम क्या पढ़ते हैं, ये विज्ञान की वो शाखा है जिसमें आप कंप्लीटली किसी भी चीज़ को नाम दे सकते हो, उसको पहचानोगे और उसको उसकी विशेषताओं के ज़रिए आप उसको संबोधित कर सकते हैं। तो वहाँ हम बात करते हैं वर्गीकरण के बारे में या फिर टेक्सोनॉमी के बारे में या क्लासिफिकेशन जिसको हम कहते हैं उसके बारे में। ठीक है, क्लासिफिकेशन, आप क्लासिफाई कैसे कर रहे हो, कैसे वर्गीकृत कर रहे हो, तो कोई तो बेसिस होगा ना जिसके तहत आप उस चीज़ को क्लासिफाई कर रहे हैं। बोलिए, कोई समस्या है इसके अंदर? कोई भी चीज़ है, अब देखो मान लो मैं कह रही हूँ मैंने आज तक तुम में से किसी को नहीं देखा, ठीक है, आप सब ऑनलाइन स्टूडेंट्स हो हमारे, हमने नहीं देखा। अगर आपको लेट्स सपोज मुझे आपके आपके बारे में जानना है, आपका पता लगाना है, तो मैं क्या करूँगी, मैं आपसे आपका पता पूछूंगी, आपका एड्रेस पूछूंगी। आप बोलोगे देखो मैम मैं भारत के इस राज्य के, इस शहर के, इस गली मोहल्ले के, इस गली नंबर के, इस मकान नंबर में रहता हूँ, ऐसा ही कुछ बताने वाले हो आप। ठीक है, आप बोलोगे मैम मेरा पता ये ये फलाना फलाना है कि मैं भारत के अंदर उत्तर प्रदेश ज़िले में बिलोंग करता हूँ, उत्तर प्रदेश में भी मैं आगरा राज्य के अंदर, आगरा शहर के अंदर हूँ, आगरा शहर का भी मेरा मोहल्ला, मेरा एरिया ये है, उस मोहल्ले के अंदर मेरी जो गली नंबर है वो गली नंबर चार है, उस चार नंबर गली में भी मैं मकान नंबर तीन में रहता हूँ। तो आपका एग्जैक्ट पता, और उस मकान नंबर में भी मेरा कमरा जो है वो अंदर से दूसरे नंबर का दाहिने भाग वाला कमरा है। तो यहाँ से मैंने क्या किया, मेरे सामने आपके पूरे एड्रेस की डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन आ गई। अब मुझे अगर तुम्हारे पास पहुंचना होगा तो मैं एग्जैक्टली आपके घर तक पहुंच सकती हूँ। लेकिन यही चीज़ हमारे लीनियस साहब ने, अरस्तु साहब ने जब पूरा इस वर्गीकरण को किया था तो उनको भी कुछ ऐसी चीज़ें समझ में आई। उन्होंने देखा कि यार देखो तुम्हारे सामने पूरा रायता फैला हुआ है, सारे पादप हैं, सारे जंतु, अब कैसे इनका पता लगाया जाए, कुछ तो बेसिस होगा ना। उन्होंने कहा कि चलो इनकी कुछ रैंक्स बना देते हैं, इनका कुछ बेसिक एक हायरार्की बना देते हैं कि सबसे पहले ये जितने भी जानवर दिख रहे हैं इन सारे जानवरों में से इनको मैं एक छोटे स्टेज में वर्गीकृत करूंगा कि भाई ये सब एनिमल किंगडम के अंदर आते हैं। उसके अंदर कुछ जानवर ऐसे होंगे जिनकी विशेषताएं कुछ सेम दिखाई देंगी, उसके बाद उनमें से भी कुछ ऐसे होंगे जो अलग अलग बट जाएंगे, मतलब उनकी भी कुछ और छोटी विशेषताएं होंगी। तो ऐसी विशेषताओं के आधार पे हम एक छोटे से जीव का नाम दे पाएंगे जब हमें बिल्कुल उसके सारे अलग अलग जितने भी विशेषताएं हैं, जितने भी कैरेक्टर्स हैं, उनका पता लग जाएगा। ये काम किया वर्गीकरण के तहत कैरोलस लीनियस साहब ने। सो कैरोलस लीनियस को कहा जाता है फादर ऑफ टेक्सोनॉमी। ठीक है, ये सारे काम करने वाले कौन थे? कैरोलस लीनियस। इनको कहते हैं इस पूरे वर्गीकरण का जनक, फादर ऑफ टेक्सोनॉमी। देखो सब चीजें अभी क्लियर करते हैं एक सिंगल लाइन के द्वारा।
वर्गीकरण का जनक। जो नोट कर रहे हैं साथ साथ में अपना नोट भी करते रहना। कैरोलस लीनियस साहब को कहा जाता है वर्गीकरण का जनक। कोई समस्या यहाँ तक? ठीक है मैम। इन्होंने क्या किया, इन्होंने टेक्सोनॉमिकल हायरार्की दी। इन्होंने बोला भाई साहब इस रायते को समेटना बहुत आवश्यक है, तो चलो पकड़ते हैं, कुछ तो बेसिस निकाल के लाते हैं। इन्होंने बेसिस क्या देखा, इन्होंने कहा कि मेरे पास दो अलग अलग दो अलग अलग या तो एनिमल्स हैं या प्लांट्स हैं, दो ही चीज़ें उस टाइम तक इनके सामने आ रही थी कि या तो जंतु हैं या पादप हैं। इन्होंने कहा यार मुझे एक छोटा सा, जिसको मैं कह रही हूँ कि मेरे पास काऊ है या मेरे पास यहाँ पर एक पोटैटो का प्लांट है, ठीक है, मुझे इन दोनों के बारे में पता करना है, मुझे इन दोनों के बारे में पता करना है, ये किस किस के अंदर आते हैं, इनकी क्या क्या विशेषताएं। तो इन्होंने सात स्टेजेस, सात बेसिकली हायरार्किकल स्टेप्स यहाँ पर बनाए, जिनको हम कहते हैं टेक्सोनॉमिकल हायरार्की। इधर देखेंगे टेक्सोनॉमिकल हायरार्की। इन्होंने कहा चलो सबसे पहले सबसे ऊपर मेन डिवीजन को पकड़ते हैं, ठीक है। मेन डिवीजन क्या था कि तुम कहाँ रहते हो, तुम रहते हो भारत के अंदर, भारत के किस राज्य में, किस राज्य के किस शहर में, शहर में से आए हम तुम्हारे घर मोहल्ले वाले एरिया में, वहाँ से पहुँचे तुम्हारे गली नंबर, गली नंबर से तुम्हारे मकान नंबर, और हम पहुँच गए तुम्हारे एग्जैक्ट घर तक, तुम्हारे पास तक। ऐसा ही कुछ कहा, मतलब सबसे छोटी इकाई। मैंने कहा कि मेरे पास कोई भी एक स्पीशीज़ है जिसको मैंने बोला कि भैया मानव है, मानव को मैंने नाम दे दिया यहाँ पर होमो सेपियंस, ठीक है, मानव को मैंने नाम दे दिया होमो सेपियंस। तो आखिर कैसे हमें पता चला कि ये होमो सेपियंस एनिमल्स में आ रहे हैं? तो इन्होंने सेवन स्टेजेस बोली, जिसमें सबसे ऊपर वाली स्टेज आपकी क्या थी, उसको बोला गया किंगडम। क्या बोला गया? किंगडम। किंगडम से छोटा फाइलम, फाइलम से छोटा class, order, family, genus and species, ठीक है। ये सेवन टेक्सोनॉमिकल हायरार्की इन्होंने यहाँ पर बनाई। हिंदी में अगर बात करेंगे तो आप किस जगत के अंदर आते हैं, जगत के बाद आपका संघ क्या है, आपका क्लास यानी कि आपका वर्ग क्या है, आपका गण क्या है, फिर आपकी फैमिली यानी कि आपका कुल क्या है, वंश यानी कि आपका जीनस क्या है, और स्पीशीज यानी कि आपकी जाति यहाँ पर क्या है। अब आप बोलो कि मैम मैं कैसे याद करूं इसको, ये तो आपने हायरार्की बता दी कि मुझे अगर तुम्हारा पता लगाना है तो मैं ऊपर से भारत के राज, भारत से लेकर राज्य शहर सब में लेकर के लास्ट स्टेज तक पहुंच सकती हूँ। यही चीज़ अगर हमें याद करनी हो तो हम कैसे याद रखेंगे, एक छोटी सी ट्रिक समझ के चलना।
अरे पहले समझ लो, पहले पढ़ लो। एक छोटी सी ट्रिक समझ के चलेंगे। घरों में जितने भी आपके गमले पॉट्स होंगे उनको साफ रखना चाहिए हमेशा, वरना फैमिली बीमार हो जाती है। क्या हो जाती है? फैमिली बीमार हो जाती है। अगर तुम्हारे घर में जितने भी गमले हैं वो सब आ, साफ नहीं होंगे, पॉट्स आपके घर में साफ नहीं होंगे, तो क्या होगा? पूरी फैमिली बीमार पड़ जाएगी, वहाँ से बैक्टीरिया वायरस के इन्फेक्शन जो है वो बनने शुरू हो जाएंगे। तो आप इसके लिए एक सिंपल सी ट्रिक यहाँ पर याद रखोगे। ट्रिक क्या है? कीप पॉट क्लीन और फैमिली गेट सिक। ठीक है, के से किंगडम, के से कीप, पी से पॉट, पी से फाइलम, सी से क्लास, ओ से ऑर्डर, एफ से फैमिली, जी से गेट मतलब जीनस, एस से सिक मतलब स्पीशीज। कीप पॉट्स क्लीन और फैमिली गेट सिक। ये इसकी एक बेसिक सी ट्रिक है जिससे हम इजीली पता कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ से हमारा क्वेश्चन बनता है कि भैया इस क्लास के बाद क्या आएगा या क्लास से पहले क्या आएगा, ऑर्डर के बाद क्या आएगा, ऑर्डर से पहले क्या आएगा। तो आपको ये चीज़ें जो है वो थोड़ी सी क्लियर होनी चाहिए। कीप पॉट्स क्लीन और फैमिली गेट सिक, इस ट्रिक से आप ईजिली इसको क्या कर सकते हैं, याद कर सकते हैं। अब दिख रहा है सबको ठीक से? कीप पॉट्स क्लीन और फैमिली गेट सिक, ये क्या है बेटा? ये टेक्सोनॉमिकल हायरार्की हमें यहाँ पर दिख रही है, जिसके तहत हम पता लगा सकते हैं कि भाई आप किस स्टेज में, किस टेक्सा, किस रैंक के अंदर आ रहे हो। ठीक है, इसमें एक एक स्टेज जो मुझे दिखाई दे रही है कि ये फाइलम है, ये ऑर्डर है, ये फैमिली है, ये सब क्या है, ये इंडिविजुअल अगर मैं बात करूँ तो ये एक एक टेक्सा है, ये एक एक रैंक है जिसको हम कहते हैं। तो ये स्टेज हमारी क्या बन गई, this is called as taxonomical hierarchy. जैसे जैसे आप ऊपर बढ़ते चलोगे, मतलब जैसे जैसे आप स्पीशीज की तरफ जाते जाओगे, आपकी संख्या जानवरों की क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। प्लांट्स हैं, जानवर हैं, इनकी संख्या क्या होती चली जाती है, कम होती चली जाती है। आप समझ सकते हैं इस बात को कि अगर मैं किंगडम की बात कर रही हूँ कि जंतु जगत मतलब ढेर सारे जंतु उसके अंदर आ रहे हैं, ठीक है, ढेर सारे जंतु उसके अंदर आ रहे हैं। इस जंतु जगत में भी मैंने एक छोटा सा फाइलम निकाल दिया कि या तो ये इनवर्टिब्रेट्स हैं या ये वर्टिब्रेट्स हैं, या ये कॉर्डेटा है या ये नॉन कॉर्डेटा है। मैंने कहा देखो एक के अंदर रीढ़ की हड्डी है, एक के अंदर नहीं है। तो मैंने उसमें से भी दो विभाजन किए, मैंने एक को अलग हटा दिया, अब थोड़े से कम हो गए यहाँ पे, तो कॉर्डेटा में थोड़े से कम दिखाई दिए, जिनके पास रीढ़ की हड्डी है वो दिखाई दिए। फिर उसके बाद आएगा कि उसमें भी मैंने उनको देखा जो मैमल्स के अंदर आते थे, जो स्तनधारी थे, तो मैंने उसमें से भी एक छोटी सी क्लास निकाल ली, क्योंकि उस संघ में भी ढेर सारी क्लासेस होंगी, ढेर सारी क्लासेस होंगी कि कुछ मैमल्स हैं, कुछ सरीसृप हैं जो रेंग रहे हैं, कुछ स्तनधारी हैं, कुछ उभयचर दिखाई दे रहे हैं जो पानी और ज़मीन दोनों पे रह सकते हैं, कुछ मछलियां हैं जो सिर्फ पानी में रह रही हैं। तो हमने उसमें से मैमल्स को निकाल लिया, स्तनधारियों को निकाल लिया। फिर मैंने कहा कि देखो भाई स्तनधारियों में से भी मैंने उनको निकाला जो कार्निवोरस हैं, ठीक है, जो कार्निवोरस वाले हैं, तो उसमें से भी मैंने यहाँ से चीता, डॉग, राइनोसेरस, इन सबको यहाँ से निकाल लिया। फिर उसके बाद मैंने कहा इनकी एक फैमिली बना देते हैं, जितने भी होंगे उनको कैनिडी फैमिली के अंदर रख दिया।
तो फैमिली में फिर थोड़े से कम हो गए। फिर उसके बाद उसका भी एक सिंगल जीनस कि भैया जितने भी बिल्ली कुत्ते आएंगे ये सब कैनिस नाम की फैमिली में आएंगे, तो उस फैमिली में और ज़्यादा कम हो गए। और अल्टीमेटली एक सिंगल स्पीशीज़, इस कैनिस फैमिली का भी एक सिंगल स्पीशीज़ हमारा क्या कहलाएगा, ये स्पीशीज़ कहलाएगा। कि मैं सिंगल इस कैनिस ल्यूपस की बात यहाँ पर कर रही हूँ कि मैं एक को लेके चली थी, लॉइन हो टाइगर हो। फिर धीरे धीरे करके आपको ये सारा कुछ जो है वो यहाँ पर दिखाई दे गया। मतलब जैसे जैसे हम किंगडम से बिल्कुल नीचे वाले बेसिक क्लासिफिकेशन पे आएंगे, हमारे नंबर यहाँ पर क्या होंगे, मिनिमम होंगे। मतलब बिल्कुल एक नंबर एक संख्या मुझे दिखाई देती है, और मैक्सिमम कहाँ होगा, किंगडम के पास। बोलो बात समझ में आ रही है? आपसे पूछेगा स्पीशीज सबसे ज़्यादा कहाँ है, आप बोलोगे भैया जैसे जैसे ऊपर जाओगे स्पीशीज़ की संख्या भी उतनी ही बढ़ती चली जाएगी। यहाँ रहोगे तो स्पीशीज़ क्या है, कम दिखाई दे रही हैं। कोई डाउट किसी को एक बार जल्दी से बताओ, फटाफट से बताओ एक बार, किसी को कोई समस्या लगी इसके अंदर? बहुत सिंपल है, थोड़ा सा चीज़ों को हम सिर्फ समझेंगे कि आखिर ये मैम करा क्यों, है ना। मुद्दा ये था कि भाई साहब इस रायते को समेटने के लिए कोई तो आएगा, इस रायते को कैसे संभाले मैम। क्लियर हो रही है चीज़ें? और अगर हो रही हैं तो जल्दी से एक थम्स अप का साइन शेयर करेंगे और सेशन को अपने दोस्तों तक शेयर करके आएंगे फटाफट से, जिन्होंने भी अभी तक नहीं किया है। मतलब तुम काहे इतनी कंजूसी करते हो रहे हैं, तुम्हारे लिए एक एक चीज़ यहाँ बेस्ट टू बेस्ट चल रही है और तुम हो कि कंजूसी नहीं छूटती है। कितनी जीएसटी लग जाती होगी तुम्हारी, है ना। I hope this is clear. तो मैम हम किंगडम से जैसे जैसे स्पीशीज तक आएंगे हमारी number of organisms, number of species कम होती चली जाती हैं। इसी को हमने देखा कि आपका जो कंप्लीट वर्गीकरण का स्तर है वो ऊपर से लेकर नीचे तक आते आते कुछ इस प्रकार से कम होता चला जा रहा है। कीप पॉट्स क्लीन और फैमिली गेट सिक, इस लाइन को जरूर याद रखना कि यहां से शुरू करेंगे कीप पॉट क्लीन और फैमिली गेट सिक। घरों में जो पॉट्स हैं उनको साफ रखो वरना फैमिली बीमार हो जाएगी। हिंदी में चाहें तो आप इसको हिंदी में लिख सकते हैं, इंग्लिश में ये जो लेटर्स हैं ये कीप पॉट्स क्लीन, इसके फर्स्ट लेटर रिजेंबल कर रहे हैं kingdom, phylum, class, order, family, genus and species को, इसलिए हमने इसको यहाँ पर ऐसे याद किया है। आशा करूंगी कि चीज़ें समझ में आ गई होंगी। डोमेन की बात करेंगे, डोमेन एक सबसे ऊपर की तरफ रहता है आपका, डोमेन जो है वो सबसे ऊपर किंगडम से भी ऊपर होता है। इसमें तीन डोमेन्स आते हैं, अभी हम आगे बात करेंगे तो परेशान मत हो, सब चीज़ें हो जाएंगी, आगे बात करेंगे इसके बारे में। क्लियर? चलिए, सो मुख्य तौर पे हायरार्की इसी को कहा जाता है जिसको हम बोलते हैं टेक्सोनॉमिकल हायरार्की। हिंदी में बात करें, इंग्लिश में बात करें, कुछ इसी प्रकार से आपको ये वर्गीकरण का जो स्तर है वो यहाँ पर दिखाई देता है। पूछेगा कितने टोटल दिख रहे थे हायरार्की में, सात दिखाई दे रहे थे किंगडम से लेकर के स्पीशीज तक, जो कि मुख्य आपको दिख रहे थे। किसने दिया था ये सारा कुछ? ये दिया था कैरोलस लीनियस साहब ने। कैरोलस लीनियस साहब ने कैरोलस लीनियस साहब ने बहुत सारे काम किए थे। इन्होंने चार अलग अलग किताबें भी लिखी थी। इनकी किताबों के ऊपर कई बार सवाल आ जाता है, तो इनकी किताबों का नाम जरूर नोट कर लेना, जैसे कि फिलोसोफिया बोटानिका, Genera Plantarum, Species Plantarum, मतलब ये सब इनकी किताबें हैं। Genera Plantarum, Systema Naturae, Species Plantarum, ये चार अलग अलग किताबें जो है वो लीनियस साहब ने लिखी थी और अपनी डिस्कवरी को इन्होंने यहाँ पर बताया था कि मैंने क्या क्या काम किए हैं। ठीक है, इन्होंने किस तरीके से चीज़ों को यहाँ पर वर्गीकृत किया है। आसान थोड़ी है रायते को समेटना। आज अगर तुम्हारे घर में सब चीज़ अव्यवस्थित हो तो तुम्हें भी वक्त लगता है सोचने में, यार कैसे कैसे क्या क्या चीज़ों को कहाँ कहाँ रखूँ। तुम एक समान चीज़ों को एक जगह रखते हो, कपड़ों को एक जगह रखोगे, ठीक है, शू रैक में सारे शूज़ रखोगे, किताबों को किताबों की जगह रखोगे, तो ये सब मैटर सिस्टम बनाना, सिस्टम सिंपल नहीं है ये, करेक्ट। सो यहाँ पर लिख लेंगे एक बार कि चलो अगर हम बात करें लीनियस साहब की किताबों की, कैरोलस लीनियस, इनकी जो बुक्स थी उसमें पहली आती है सिस्टमा नेचुरी, ठीक है। सेकंड आती है जिसे हम कहते हैं जेनेरा प्लेंटेरम, तीसरी आती है जिसको कहा जाता है स्पीशीज प्लांटेरम, और चौथी आती है फिलोसोफिया बोटैनिका, ठीक है, फिलोसोफिया बोटैनिका। सबको बातें समझ में आ रही हैं? हमने अब तक बात करी अरस्तु साहब ने ब्रांचेस दी, जूलॉजी बॉटनी बनी, माइक्रोबायोलॉजी एक तीसरी ब्रांच बनी जिसके जनक एंटोनी वैन ल्यूवेनहॉक कहे गए। आ, उसके बाद अगर हम बात करें वर्गीकरण की, तो सारा वर्गीकरण कैरोलस लीनियस साहब ने किया सात अलग अलग स्टेजेस के अंदर, जिसको हमने क्या नाम दिया, सात टेक्सोनॉमिकल हायरार्की, ठीक है, वर्गीकरण के स्तर कितने दिखाई दिए थे, सात। उन सातों को अगर मैं इंडिविजुअल बात करूँ ना तो एक एक को रैंक या टेक्सा के नाम से जानेंगे कि एक रैंक है किंगडम, एक रैंक है फाइलम, एक है क्लास, एक है ऑर्डर, तो इनको इंडिविजुअली रैंक या टेक्सा के नाम से जानते हैं एक सिंगल यूनिट को, ठीक है। लिख लेना यहाँ पर सिंगल यूनिट को। बोलो कोई समस्या यहाँ तक? तो मैम इतनी कहानी करके लीनियस साहब ने सारा काम कर दिया, लेकिन लीनियस साहब ने एक काम और किया।
तुमने इनको कैरेक्टराइज कर लिया, तुमने इनको वर्गीकृत कर लिया, तुमने इनकी पहचान भी कर ली, मगर यार एक बात बताओ, जब बात आती है नाम देने की तो तुम नाम कैसे दोगे? तुमने इन सात स्टेजेस के अंदर इनको बांट दिया, तुमने कहा ये किस किंगडम में आ रहे हैं, किस फाइलम में आ रहे हैं, किस क्लास में आ रहे हैं, ठीक है मैम, तुमने इनकी विशेषताएं पता कर ली, मगर तुम्हें ये कैसे पता चलेगा कि इसका क्या नाम है? आज अगर मेरे सामने यहाँ पर आप सभी उपस्थित हैं तो मैं आप में से किसी एक का भी अगर नाम देखती हूँ तो आपका एक नाम है, एक सरनेम है। ऐसे ही इन्होंने देखा एक अलग प्रॉपर सिस्टम बनाया जिसमें इन्होंने बोला द्विपद नामकरण। हम पढ़ते हैं ना हमारा नाम होमोसेपियंस है, कैसे पढ़ा होमोसेपियंस? ये टेक्निक कैरोलस लीनियस साहब ने ही दी थी, जिसके तहत इन्होंने बोला कि हम इनका नाम देंगे बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर के द्वारा। बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर, देखो इस चीज को अगर आप समझ गए तो बहुत सारी चीजें तुम्हारी आगे के लिए हल हो जाएंगी। द्विपद नामकरण, इस द्विपद नामकरण में सबसे पहला जो क्रेडिट जाता है उसका ही नाम लिख लेना कि ये किसके द्वारा दिया गया, कैरोलस लीनियस साहब के द्वारा। इसीलिए कहते हैं ये वो शख्स हैं जिन्होंने हमें नाम दिया, जिन्होंने हमें नाम दिया, इन्हीं को टेक्सोनॉमी का जनक कहा गया। तो कैरोलस लीनियस साहब ने क्या करा, इन्होंने कहा चलो ठीक है, आपने किंगडम, फाइलम, क्लास, ऑर्डर सब बोल दिया, लेकिन आपकी सबसे छोटी इकाई क्या आ रही है, स्पीशीज, और उससे पहले तुमने क्या बोला, जीनस। तो लास्ट की जो दो यूनिट्स हमने पढ़ी थी दैट इज जीनस और स्पीशीज, इन दो से मिला के मैं तुम्हारा नाम बना सकता हूँ। बना दिया, सिंपल। जैसे अगर आप बात करोगे अपनी, ठीक है, तो आपने, आपने अपनी बात करी कि भैया मेरा नाम क्या है, मेरा नाम है राम कुमार। तो राम क्या है इसके अंदर, नाम है, कुमार क्या है इसका, सरनेम है। इसी प्रकार से इन्होंने भी दो शब्दों के अंदर नाम डिसाइड करे। पहला बोला जीनस, कि जो पहला शब्द होगा वो किसको दर्शाएगा, जीनस को दर्शाएगा कि आपका जीनस क्या है, और दूसरा आपकी जाति को दर्शाएगा कि आपकी जाति क्या है। फॉर एग्जाम्पल होमो सेपियंस, ठीक है, आप ये नाम हमेशा से पढ़ते आए हो, होमो सेपियंस। या आप बात करो आलू या आम के बारे में कि मैंगीफेरा इंडिका, क्लियर, क्या हो गया, आम का नाम है, मैंगो का नाम है। ये हम किसको कहते हैं, मानव को कहते हैं, ह्यूमन को कहते हैं। ऐसे ही नाम पड़ गया आ, राना टिग्रीना। तो इन सब में ये दो अलग-अलग शब्द हमें क्या बता रहे हैं, ये बता रहे हैं कि मैम देखो पहला वर्ड डिनोट करता है जीनस को और दूसरा शब्द बताता है स्पीशीज को। इनका मानना था कि नाम दो अलग-अलग वर्ड्स के साथ बना सकते हैं और इन्होंने नामकरण की तकनीक द्विपद नामकरण के तहत जो है वो बना दी। कोई समस्या लगी इसके अंदर? इसमें खास बात क्या है कि हमेशा फर्स्ट लेटर जीनस और दूसरा वाला स्पीशीज होगा, लेकिन इस नाम को लिखने के ना कुछ नियम बताए थे। कभी किसी ने अगर ट्वेल्थ केमिस्ट्री से करी हो, टेंथ केमिस्ट्री से करी हो, तो आपको पता होगा कि हम केमिस्ट्री में भी जब अलग अलग सब्सटेंसेस के नाम देते हैं, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के नाम देते हैं, तो वहाँ पर हम एक पूरी टेक्निक डेवलप करते हैं जो आईयूपीएसी के द्वारा की गई थी। ऐसे इन्होंने भी अपने नाम सिंपल दिए, इन्होंने तो फिर भी तीन चार रूल दिए थे, उन रूल के तहत आप इनके नामों को लिखेंगे। उन रूल्स के तहत हाँ ढेर सारे नाम आएंगे, लेकिन हाँ अभी जो इम्पोर्टेंट है वो अपन बात कर लेंगे। बाकी जितने भी इंपॉर्टेंट नाम्स आपके एग्जाम के बेसिस पे इंपॉर्टेंट है उन सबकी पीडीएफ में आपको लिस्ट जो है वो मिल जाएगी कि आलू का सोलेनम ट्यूबरोसम है, लाइकोपर्सिकम एस्क्यूलेंटम देखा जाता है, टमाटर का बेलमोस्कस एस्क्यूलेंटम है, भिंडी, मतलब अलग अलग नाम सबके दिख जाएंगे। हाँ अपने को क्या याद रहता है, अब तुम सब्जी वाले के पास जाके ये तो नहीं कहोगे भैया आधा किलो सोलेनम ट्यूबरोसम देना, हमेशा तो ऐसी कहानी नहीं होती। इसीलिए ये नाम जो है वो बायोलॉजिकल नेम्स हैं, लेकिन हम उनके कॉमन नाम को यूज़ करते हैं कि आलू दे दो भाई साहब आधा किलो। तुम वहाँ जाके ये तो नहीं कहोगे कि लाइकोपर्सिकम एस्कुलेंटम देना ज़रा ढाई किलो, कहेगा भाई हिंदी बोल ले, है ना। तो आप सिंपल जो नाम डेली लाइफ में हम यूज़ कर रहे हैं, कॉमन नेम्स को हम पढ़ते हैं, ये बायोलॉजिकल नेम्स है। कभी कोई नर्सरी में अगर गया हो, प्लांट नर्सरी में, तो वहाँ उसने हर पेड़ के ऊपर एक प्रॉपर नाम लिखा हुआ देखा होगा कि ओसिमम सेंक्टम है तो तुलसी है, ओराइजा सटाइवा है तो चावल है, तो मतलब अलग अलग नाम आपको दिखाई दे जाते हैं। वो सभी जैविक नाम, वो सभी बायोलॉजिकल नेम्स इस द्विपद नामकरण के पद्धति के तहत बनाए गए थे। किसने बनाए थे? लीनियस साहब ने यहाँ पर बनाए थे। बोलो किसी को कोई समस्या इसके अंदर लगी? जल्दी से एक बार मुझे बताओ। अभी रूल्स के बारे में हम बात करते हैं, पहले मुझे यहाँ तक बताएंगे, इज एवरीथिंग क्लियर? चलिए, सो बेसिकली ये जो नाम बने इनकी भी मैम एक टेक्निक दी गई, इसके कुछ रूल्स दिए गए। देखो रूल्स बहुत इंटरेस्टिंग हैं, अगर तुम समझ गए तो फिर तुम भी कभी गलत नहीं करोगे। रूल नंबर वन क्या कहता है? रूल नंबर वन, आप जब भी नाम लिखेंगे, अगर आप उस नाम को लिख रहे हैं तो आप उस नाम के नीचे सेपरेटली अंडरलाइन करेंगे। देखो अगर हम टाइपिंग कर रहे हैं, कहीं पर भी किताबों में इन नामों को हम पढ़ते हैं तो इन नामों को इटैलिक्स में लिखा जाता है, थोड़े टेढ़े टेढ़े से दिखाई देते हैं। जैसे मैं अगर बोलूँ ना कि होमो सेपियंस, तो मैं ऐसे टेढ़े टेढ़े से नाम जो है वो दिखाई देते हैं, दिखते हैं ऐसे, इसको बोलते हैं इटैलिक्स में लिखा हुआ, जो थोड़ा सा फॉन्ट थोड़ा टेढ़ा हो जाता है आपका। लेकिन जब आप इटैलिक्स में, जब आप टाइपिंग नहीं कर रहे हो और आप अपने हाथों से नाम लिख रहे हो, तो आप नाम को कैसे लिखोगे? होमो सेपियंस। अब तुम हाथ से तो टेढ़ा नाम नहीं लिखोगे कि कॉपी में लो भैया टेढ़ा टेढ़ा चलाऊंगा, नहीं। आप हाथ से जब भी हैंड रिटन बात कर रहे हो इन नामों की, तो आप दोनों को इस प्रकार से लिखेंगे जिसमें नीचे की तरफ एक अंडरलाइन आप दोनों पे अलग से करेंगे। अगर आपने दोनों पे अलग से अंडरलाइन करी है तो ये क्या है, ठीक है। मान लो मैम मेरे को याद नहीं रहा, मैंने लिख दिया होमो मैंने लिख दिया सेपियंस, आपने बोला था अंडरलाइन करनी है, मैंने लिख के अंडरलाइन कर ली, एग्जामिनर नंबर काट लेगा क्योंकि ये गलत है। तो रूल नंबर पहला कहता है कि आप जो दो शब्द लिखेंगे अगर वो टाइपिंग में जा रहे हैं तो वो इस तरीके से इटैलिक्स में होंगे, लेकिन अगर आप उन्हें हाथ से लिख रहे हो when hand written, तो उन दोनों वर्ड्स के नीचे सेपरेटली अंडरलाइन जरूर होनी चाहिए। होमो के नीचे अलग, सेपियंस के नीचे अलग। कोई भी नाम लिख रहे हो, कोई भी नाम लिख रहे हो जो कि बायोलॉजिकल नेम है, क्लियर। सो होमोसेपियंस के नीचे क्या हो गई, अलग अलग अंडरलाइन हो गई। तो रूल नंबर पहला क्या कहता है, Both genus and species needs to be separately underlined। ठीक है, दोनों के नीचे आप क्या करेंगे, अलग अलग से अंडरलाइन यहां पर करेंगे। पहला नियम, और इसमें यहां पर मेंशन कर लेना when hand written, when hand written, जब आप हाथ से लिख रहे हैं तब क्या करेंगे, दोनों पे अलग अलग से नीचे की तरफ अंडरलाइन जरूर करेंगे। नेक्स्ट रूल ये कहता है, ये है रूल नंबर वन। अगला रूल कहता है कि भैया देखो, आप जीनस और स्पीशीज दोनों के नाम लिखोगे, लेकिन दोनों के नामों में हमेशा जब भी आप फर्स्ट लेटर लिखोगे, आपने कहा पेंथेरा लियो, ठीक है मैम, ये नाम जो है वो मुझे दिख रहा है कहीं ना कहीं सही है, लेकिन अगर मैं इसको लिख दूं पेंथेरा लियो तो ये नाम मेरा क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। बोलो क्या, किस वजह से मुझे गलत दिखाई दे रहा है, जल्दी से बताओ, कौन पकड़ सकता है इस छोटी सी बारीकी को। वो बचपन में करते थे ना, ढूंढो पहचानो तो जाने कि इन दो फोटो में क्या अंतर है। जरा पहचानो इन दोनों नामों में क्या अंतर है, क्यों पहला वाला सही और दूसरा वाला गलत है, क्यों पहला वाला सही और दूसरा वाला गलत देखा जाएगा। देखें भैया किसने बचपन में ढेर सारी पजल सॉल्व करी है, जल्दी जल्दी से। बहुत बढ़िया, चलो कोई तो पहचाने। मैम एक चीज़ है, आपने दोनों नामों में ये जो स्पीशीज वाला लेटर है इसमें यहाँ स्मॉल में बनाया है, यहाँ कैपिटल में बनाया है, तो सही क्या होगा, जहाँ दोनों आ, एक सेकेंड, जहाँ दोनों लेटर्स सेम नहीं होंगे, जहां पर पहला वाला कैपिटल में और दूसरा लेटर स्मॉल में। मतलब इनका ये मानना था कि आप जीनस जब लिखोगे तो इसका फर्स्ट वर्ड हमेशा कैपिटल में आएगा और स्पीशीज वाले वर्ड का फर्स्ट लेटर हमेशा स्मॉल में आएगा। अगर तुम दोनों को कैपिटल में बना दोगे, इसको भी और इसको भी, तो ये नाम गलत हो जाएगा। अंडरलाइनिंग तो ठीक है, ये नाम गलत हो जाएगा। तो इसीलिए ये नामकरण की स्टेजेस, ये रूल्स इन्होंने यहाँ पर दिए थे। आपने लिखा होमोसेपियंस, ठीक है, होमो सेपियंस, बोलो ये सही है या गलत है, जल्दी से बताओ, ये सही है या गलत है? होमो सेपियंस गलत है मैम, क्योंकि एस कैपिटल में है। अगर एस कैपिटल में होगा तो मसला गलत हो जाएगा। अगर मैं इसको क्या कर दूंगा, यहाँ पर स्मॉल में कर दूंगा तो ये मेरा सही कहला जाएगा। दोनों हमेशा कैसे होने चाहिए, स्मॉल में होने चाहिए, मतलब पहला वाला कैपिटल में, दूसरा वाला स्मॉल में होना चाहिए। तो रूल नंबर टू कहता है जीनस का फर्स्ट वर्ड कैपिटल में और स्पीशीज का सेकंड वर्ड जो है, मतलब बेसिकली आपका वो स्मॉल लेटर से शुरू होना चाहिए। ठीक है, तो इसको हम रूल नंबर टू के नाम से जानते हैं। इसको लिख लेना, first letter of genus starts with capital letter. ये सिर्फ आपको रिवीजन के टाइम पर समझने के लिए है, वरना इसमें तुम्हें कोई दस नंबर में रूल्स नहीं पूछेगा कि भैया इसके रूल्स लिखवा दो। ठीक है, and first letter of species starts with small letter. ठीक है, ये स्मॉल लेटर से शुरू होगा, ये कैपिटल लेटर से स्टार्ट होगा। क्या कोई समस्या लगी किसी को यहाँ तक? जल्दी से बताओ मुझे एक बार, कोई समस्या किसी को? ऑल राइट, तो भैया नाम लिखने के भी कुछ रूल्स होते हैं। जैसे घर वालों ने तुम्हारे नाम लिखे हैं, पहले बचपन में नामकरण के लिए तुम्हारी एक पूरी पूजा रखवाई जाती थी, बच्चे का नाम जो है वो डिसाइड करना। ऐसे इन्होंने भी पूरे नियम दिए हैं बाकायदा कि आप जो नाम रखेंगे वो किस प्रकार से और कैसे नाम रखेंगे। तो अब कुछ इंपॉर्टेंट नेम्स को यहाँ पर देख लेते हैं कि क्या क्या आपके संभावित प्रश्न आपके पेपर के अंदर पूछ लिए जाते हैं। जैसे कि अगर मैं आपसे पूछूं राना टिग्रीना, तो अब मुझे फटाफट से बताते चलो कि इसमें कौन सा नाम जो है वो सही है, कौन सा नाम जो है वो सही है। राना टिग्रीना, इन तीनों में से राना टिग्रीना, जिसे हम फ्रॉग का नाम जानते हैं, मुझे एक बार फटाफट से बताएंगे मेंढक का कौन सा नाम यहाँ पर एकदम सही लिखा हुआ है, दिस, दिस और this one. Option number A, B या सी, फटाफट से बताओ। और जिन्होंने भी सेशन को शेयर नहीं किया है वो एक बार जल्दी जल्दी से क्लास को शेयर कर देंगे अपने सभी दोस्तों तक। क्लास तुम्हारी अब डेली हो चुकी है, शाम को छः से आठ, तुम्हें पता ही है, ठीक है। डेली शाम में six to eight P M आपकी science की class A to Z free batch आपका कर दिया गया है, तो फिर रेगुलर बेसिस पे अपने सभी दोस्तों तक पहुंचाते रहा करो। कौन सा सही है मैम? देखो आपने पहला नियम लगाया, पहला नियम क्या था, दोनों को सेपरेटली अंडरलाइन किया, इसमें नहीं किया तो ये तो वैसे ही गलत हो गया, ठीक है, फर्स्ट रूल यहाँ पे नहीं लग रहा। फिर आपने बोला कि मैम देखो इसके अंदर सेपरेट अंडरलाइन है, इसके अंदर भी है, लेकिन यहाँ पर लेटर आपने बड़ा बना दिया जिसकी वजह से ये भी गलत हो जाएगा। बिल्कुल सही ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पर सही होगा, राना टिग्रीना ये नाम एकदम ठीक है, क्योंकि पहला कैपिटल लेटर है, दूसरा स्मॉल लेटर है, दोनों सेपरेटली अंडरलाइन है। इसको कहते हैं जीनस और इसको कहते हैं स्पीशीज। कई बार स्पीशीज की जगह आपको स्पेसिफिक एपिथेट भी लिखा हुआ मिल सकता है कि स्पेसिफिक एपिथेट का नाम बता दो, तो स्पेसिफिक एपिथेट कह लो या स्पीशीज कह लो, या हिंदी में इसको जाति कह लो, हिंदी में इसको जाति कह लो, एक ही बात है। तो नाम के हमेशा दो शब्द, एक जीनस और एक स्पीशीज। ये दिया था बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर कैरोलस लीनियस साहब ने। बोलो कोई समस्या इसके अंदर लगी हो तो बताओ एक बार, सब क्लियर है? Very good. तो मैम इतनी कहानी अगर मुझे समझ में आ गई, अगर मैं ये समझ चुका हूँ कि हमने वर्गीकृत कैसे किया, हमने नामकरण कैसे दिया, कि लीनियस साहब ने क्या-क्या काम किया, तो अब मुझे ये भी समझ जाना चाहिए कि भाई देखो स्टार्टिंग से तो हम सब कुछ लेके नहीं आए थे कि प्लांट किंगडम भी है, एनिमल किंगडम भी है, नहीं, हमने धीरे धीरे करके समझा होगा, हमें स्टेजेस के साथ पता चला होगा कि कहाँ प्लांट्स हैं, कहाँ एनिमल्स हैं, किसको जंतु कहा जाता है, किसको कवक कहा जाता है, किसको बैक्टीरिया कहा जाता है। तो यहाँ से शुरू होते हैं हमारे सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन। जो हम जगत पढ़ते हैं, जगत मतलब किंगडम, किंगडम मतलब सबसे बड़ा वाला जो टेक्सोनॉमिकल हायरार्की का रैंक था, ठीक है, सबसे बड़ा वाला जो हमने रैंक यहाँ पर देखा, जिसमें आपने बात करी कि भैया किंगडम से स्टार्ट होके हम कहाँ तक आ रहे हैं, हम आ रहे हैं स्पीशीज तक। बोलो कोई समस्या? तो हम बात करेंगे कि ये जो जगत हमने बनाए थे ना, इसके भी अलग-अलग हमने डिविजन्स करे कि दो जगत का वर्गीकरण है जिसमें हमें दो जगत मिले, फिर तीन का आया, चार का आया, पांच का आया, फिर छः का आया, सात का आया, आठ का आया, कितने तरीके अलग-अलग वर्गीकरण हमें यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। सो सबसे पहली हेडिंग हम यहाँ पर डालेंगे two kingdom classification. I hope this is clear to everybody.
ये पूरा का पूरा बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर है, टाइगर है आपके सामने, साइंटिफिक नेम क्या दोगे, एक पेंथेरा और एक टिग्रिस। अब देखो इन्होंने क्या लिखा हुआ है, इसको इटैलिक्स में लिखा हुआ है, तो इन्होंने टेढ़ा टेढ़ा लिखा है, इसके नीचे अंडरलाइन की आवश्यकता नहीं है। ये इटैलिक्स में लिखा हुआ है, ये वर्ड जीनस को दर्शाता है, ये स्पीशीज को दर्शाता है। किसका नाम है ये? टाइगर का नाम है। इसी तरीके से मैं अगर यहाँ पर लॉइन का नाम लिखूं तो लॉइन की जीनस तो सेम है, ठीक है, सेम जीनस का है, वो भी पेंथेरा कहा जाएगा, लेकिन उसकी स्पीशीज, उसकी जाति एकदम अलग हो जाती है क्योंकि वो शेर है, तो भैया वो लियो बन गया और ये टिग्रिस है क्योंकि ये टाइगर से संबंधित दिखाई दे रहा है। तो पेंथेरा वर्ड दोनों में कॉमन है, मतलब ये एक ही जीनस की दो अलग अलग प्रजातियां दिखाई दे रही हैं, एक ही करके दो अलग अलग बालक दिख रहे हैं। समझे बात को कि नहीं समझे? ऐसे ही अगर मैं बात करूं और कुछ अन्य नामों की, जैसे कि मेंढक के लिए राना टिग्रीना, गुलाब के लिए रोजा इंडिका हो गया, मटर के लिए पाइसम सटाइवम हो गया, और इंसान के लिए होमो सेपियंस यहाँ पे हो गया। तुम बोलोगे मैम आपने तो एक सिंगल अंडरलाइन कर दी, करेक्ट। सो फर्स्ट और सेकंड टर्म मिलकर के नाम हमारे बन गए। I hope कि ये चीज़ें आपको अब दिक्कत नहीं करेंगी। इसके बाद आए हमारे पांच अलग अलग जगत के वर्गीकरण के अंदर जो अलग अलग स्पीशीज़ हमें दिखाई दी कि कुछ जानवर बने हैं, कुछ कवक बने हैं, कुछ बैक्टीरिया आ रहे हैं, कुछ प्लांट्स आ रहे हैं। लेकिन मैम इतनी कहानी होने से पहले ना अरस्तु साहब बहुत कुछ कर चुके थे। अरस्तु साहब बहुत चीज़ों के बारे में समझ चुके थे। उन्होंने कहा कि सबसे पहले मुझे कुछ और समझ नहीं आ रहा, लेकिन मैं देख पा रहा हूँ two kingdom classification, two kingdom classification यानी कि दो जगत का वर्गीकरण। ये वर्गीकरण कितने में हुआ? दो जगत पे हुआ। दो जगत में कैसे हुआ मैम? देखो अरस्तु साहब ने ये क्या देखा कि भाई देखो कुछ ऐसे हैं जो चल पा रहे हैं, कुछ ऐसे हैं जो चल नहीं पा रहे। उनको और कुछ समझ नहीं आया था उस टाइम तक। उन्होंने एक चीज़ ऑब्जर्व करी कि कुछ ऐसे हैं जो अपने आप को मूव करके आगे पीछे कहीं पे भी घूम सकते हैं, जिन्हें उन्होंने जानवर बोला। कुछ ऐसे लगे जो कि मूव नहीं कर रहे, एक ही जगह पर स्थिर हैं, उन्होंने प्लांट्स बोला कि यार ये तो स्थिर हैं, इनके अंदर थोड़ा सा भी मूवमेंट दिखाई नहीं दे रहा है। तो इन्होंने सबसे पहले टू किंगडम क्लासिफिकेशन दिया, एक प्लांट्स और दूसरा एनिमल्स, मतलब दो अलग अलग चीज़ों में इन्होंने बांट दिया। तो आप क्या बोलोगे कि भैया देखो इन्होंने जो दिया था वो दिया था एक तरफ पादप प्लांट्स और दूसरी तरफ एनिमल्स। इनके हिसाब से इनको और कुछ नहीं दिखाई दिया, इनको दिखे थे केवल चलने वाले और कुछ स्थिर, कुछ स्टैटिक। प्लांट्स मूव करते हैं? नहीं करते, प्लांट्स अपनी जगह पर स्थिर रहते हैं, एनिमल्स मूव करते हुए दिखाई देते हैं। सो इन्होंने बोला कि या तो ये पादप हो सकता है या ये जंतु हो सकता है, ठीक है, या तो ये प्लांट है या ये एनिमल है। किस आधार पे इन्होंने बोला? इन्होंने बोला पहला आधार था इनका मूवमेंट, कि इनके अंदर चाल चलन है या नहीं है, ये गतिमान है या नहीं है, इनके अंदर गतिमान या मूवमेंट जो है वो है या नहीं है। तो प्लांट्स के अंदर क्या था? प्लांट्स के अंदर नहीं था और एनिमल्स के अंदर था, यानी कि आप कहोगे एनिमल्स में मूवमेंट प्रेजेंट था, उपस्थित था। बोलिए किसी को कोई समस्या? उसके बाद इन्होंने एक फीचर और नोटिस किया कि मैम कुछ ऐसे हैं जो चल रहे हैं लेकिन ये अपना खाना खुद नहीं बना पा रहे, ये जानवर जाके कभी घास वास खा रहे हैं, कभी किसी दूसरे जानवर को खा रहे हैं। तो इनको ये समझ में आया कि ये अपना खाना ना खुद नहीं खा सकते, खुद बना नहीं सकते, लेकिन इन पेड़ पौधों को खाने के लिए किसी दूसरे के पास जाने की आवश्यकता नहीं पड़ रही थी। तो इन्होंने कहा यार ठीक है, चिल है जीवन में, इसके लोकोमोशन के ऊपर भी काम कर लेते हैं, इसके न्यूट्रिशन के ऊपर भी काम कर लेते हैं। तो दोनों आधार इन्होंने यहाँ पर ले लिए। इन्होंने कहा कि अगर मैं बात करूं प्लांट्स की, तो प्लांट्स कैसे हैं? प्लांट्स मुझे दिख रहे हैं ऑटोट्रॉफिक, यानी कि स्वपोषी, जो अपना खाना खुद बना रहे हैं। आप अगला फैक्टर क्या देखेंगे इनका? न्यूट्रिशन या पोषण बनाते हैं और अपने भोजन के लिए, अपने भोजन के लिए किसी पर निर्भर हैं, ठीक है, ये अपने भोजन के लिए किसी दूसरे पर निर्भर रहते हैं। बोलो कोई समस्या? तो इन्होंने दो जगत में दो जगत क्या दिए, एक प्लांट्स दिया और दूसरा एनिमल्स। इसके अलावा इन्हें और कुछ समझ नहीं आया था, ना इन्हें बैक्टीरिया दिखाई दिया ना इनको कुछ और दिखाई दिया। इन्होंने कहा यार ठीक है, इतनी कहानी सही चल रही है। आवाज़ सबको साफ आ रही है आई होप। बिल्कुल बिल्कुल, चलो। इतने फितूरी दिमाग कहाँ से मतलब चलता है यूं बताओ, जो काम की बातें हैं उसको समझ लो। नोट करेंगे इसको फटाफट से सभी एक बार। प्लांट्स और एनिमल्स में हमने इनको वर्गीकृत किया है, प्लांट्स और एनिमल्स के अंदर पहला है दो जगत का वर्गीकरण। अब मुझे एक बात आंसर करो कि ये किसने दिया होगा, ये सबसे पहली बार जो ढूंढा है ये किसने यहाँ पर दिया? टू किंगडम क्लासिफिकेशन की खोज किसने करी थी? वेरी गुड। इसके ऊपर हम कुछ सवालों को भी यहाँ पर करेंगे, तो परेशान मत होना, सवालों को भी हम यहाँ पर करेंगे।
ओके, बहुत बढ़िया। किसने दिया होगा? लीनियस साहब ही तो काम कर रहे थे यहाँ पे। क्यों भाई, लीनियस साहब ही तो काम कर रहे थे स्टार्टिंग में, वर्गीकरण उन्होंने तो शुरू किया। जगत का वर्गीकरण किसने दिया मैम? ये दिया था कैरोलस लीनियस साहब ने, कैरोलस लीनियस साहब ने। कोई समस्या किसी को? ये था टू किंगडम क्लासिफिकेशन, ठीक है। इसके बाद आएगा थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन। मतलब मैम ये दो तो हमें समझ में आ गए थे, अब कहानी क्या हुई कि हमें एक और नया कुछ देखने को मिला। अब देखने को मिला तो भैया हमें ये भी समझ में आया कि इन दोनों kingdom classification, three kingdom classification, तीन जगत का सिद्धांत वर्गीकरण का। अब एक बात बताओ, जब कर रहे हैं तो देखो मैम कुछ चीजें तो इसमें समान होंगी, जैसे कि मैं अगर बात करूं कि सबसे पहला हमारा प्लांट्स था ही था, ठीक है। फिर उसके बाद हमने जंतुओं की बात करी थी तो जंतु भी उपस्थित थे ही थे। अब तीसरा ऐसा क्या नया यहाँ पर आया होगा जो कि हम ऐड कर रहे हैं इसको तीसरे जगत के अंदर, कौन क्या लेकर के आया होगा? क्या आंसर कर रहे हैं भाई, जल्दी से बताओ मुझे एक बार। बिल्कुल कंफ्यूजन में नहीं रखना मैम, सिंपल सी बात है, प्लांट्स थे ही थे, एनिमल्स थे ही थे, लेकिन अगर मैं बात करूं ये तीन जगत का जो सिद्धांत था ना, इसके अंदर हमारा प्रोटिस्टा नाम से एक नया जगत ऐड हो गया, प्रोटिस्टा। प्रोटिस्टा किसने दिया था ये? ई हेकल नाम के साइंटिस्ट थे, उन्होंने यहाँ पर दिया था। किसने दिया था भाई? ई हेकल नाम के साइंटिस्ट थे। प्रोटिस्टा इन्होंने यहाँ पर सबसे पहली बार तीसरे जगत के तौर पे दिया था। तो दोनों तो बाकी के तो सेम है, लेकिन हमें जो समझ में आया कि भैया कौन ऐड हुआ है, वो ऐड हुए हैं हमारे प्रोटिस्टा। प्रोटिस्टा ऐड किया ई हैकल के द्वारा 1866 में। और क्या होते हैं प्रोटिस्टा, आखिर होते क्या है प्रोटिस्टा? तो मैम मैं जब सेल हम लोग हम पढ़े थे कि भाई देखो कोशिकाएं होती हैं, कुछ प्रोकैरियोटिक होती हैं, कुछ यूकैरियोटिक होती हैं, मतलब कुछ प्रिमिटिव थी और कुछ आपकी एडवांस थी। तो प्लांट्स की बात करूं, प्लांट्स कैसे होते हैं? यूकैरियोटिक होते हैं। एनिमल्स कैसे होते हैं? यूकैरियोटिक होते हैं, ठीक है। अब प्रो प्रोटिस्टा कैसे होंगे, इसका आंसर कर दो एक बार जल्दी से। ये प्रोकैरियोटिक होंगे या ये यूकैरियोटिक दिखाई देंगे, फटाफट से बताइए।
कैसे दिखाई देंगे मैम? ये भी हमारे यूकैरियोटिक दिखाई दे रहे थे। कैसे? यूकैरियोटिक। मुझे पता था अगर मैं तुमसे पूछूंगी तो तुम कह दोगे नहीं नहीं मैम प्रोकैरियोटिक होंगे, बेटा ये भी यूकैरियोटिक दिखाई दे रहे थे। आप जब अमीबा की बात करते हो, आप पैरामीशियम की बात करते हो, आप यूग्लीना की बात करते हो, ये सारे उदाहरण, आपने कहा मलेरिया हुआ प्लाज्मोडियम की वजह से, ये सब किस में आते हैं? ये सब प्रोटिस्टा के अंदर आते हैं, ये सब प्रोटिस्टा जगत के अंदर आते हैं, ठीक है। एकल कोशिकीय होंगे, यूनिसेल्यूलर होंगे, यूनिसेल्यूलर यानी कि एकल कोशिकीय जीव। उदाहरण क्या लिखेंगे इसके अंदर? अमीबा। उदाहरण लिखेंगे पैरामीशियम, उदाहरण लिखेंगे युगलीना, ठीक है। ये सब उदाहरण किसके हैं? प्रोटिस्टा के दिखाई देते हैं। अमीबा, पैरामीशियम और युगलीना। बोलो बात समझ में आ रही है? एकल कोशिकीय हैं ये सब, क्या थे? बहुकोशिकीय हैं। These are multi cellular, ये सब हमारे मल्टी सेल्यूलर दिखाई दे रहे हैं, ये भी और ये भी, यानी कि बहु कोशिकीय। बोलो कोई समस्या है इसके अंदर? तीन चीजें आई अब, प्लांट्स हमें पता ही थे, एनिमल्स हमें पता ही थे, ये दोनों अर्नस्ट हैकल उन्होंने लीनियस साहब हमें पहले ही दे चुके थे। लेकिन तीसरा जो आया वो कहलाया प्रोटिस्टा। प्रोटिस्टा तीसरे जगत में ऐड हुआ जिसमें हमारे अमीबा, पैरामीशियम जैसी स्पीशीज जो है वो हमें दिखाई दी। बोलिए क्या आपको इसमें कोई डाउट लग रहा है? फटाफट से बताओ भी तो इंपॉर्टेंट क्या है? आपसे क्वेश्चन क्या आएगा कि तीसरे जगत में कौन आया, कौन उसको लेकर आया, है ना। तो इंपॉर्टेंट is protista. अब आप बोलोगे मैम ये कैसे दिखाई देते हैं, ये अमीबा और पैरामीशियम कैसे दिखाई देते हैं? तो जरा देखो इधर बात करें अमीबा की, तो अमीबा कुछ ऐसा सा दिखता है चलता हुआ, अमीबा कुछ ऐसा मूव करता हुआ जिसकी कोई भी शेप नहीं है, लेकिन पूरी बॉडी एक सिंगल सेल में दिख रही है, एकल कोशिकीय, यानी कि एक सिंगल कोशिका ही इनकी पूरी की पूरी बॉडी है। इसी के अंदर खाना पीना, जो भी इनका बॉडी का रेस्पिरेशन, श्वसन, एक्सक्रीशन सब इसी के अंदर दिखाई देता है। So this is called as amoeba. इसको कहते हैं एकल कोशिकीय लेकिन यूकैरियोटिक जीव। प्रोकैरियोटिक नहीं है, ये प्रिमिटिव नहीं है, क्योंकि प्रिमिटिव सिर्फ हमारा बैक्टीरिया था, जीवाणु था, याद रखेंगे। इसी प्रकार से ये चप्पल जैसा दिखने वाला, जिसे हम नाम देते हैं पैरामीशियम, ठीक है, ये क्या है? ये भी एकल कोशिका, पूरी एक कोशिका दिखाई दे रही है ना बॉडी में, क्या यही इसका शरीर है? एक सिंगल कोशिका है। ये प्रोटिस्टा के अंदर आती है, ये प्रोटिस्टा के अंदर आती है। इसी प्रकार से आता है आपका युगलीना। ये जो आपको छोटे छोटे से सिंगल सिंगल मूव करते हुए सेल्स दिख रहे हैं, ये सब एक एक कोशिका है, ये एक कोशिका है, ये एक कोशिका, ये एक कोशिका, ये कोशिका, ये सब क्या है? ये सब युगलीना है। तो ये भी किसके अंदर आती है? प्रोटिस्टा में आती है। अभी हम डिटेल में पढ़ेंगे इन सबको कि प्रोटिस्टा में कौन कौन आता है, क्या इनके बॉडी के अंदर टाइप्स हैं, क्या किस तरीके से देखे जाते हैं। क्लियर?
ये तीसरा जगत प्रोटिस्टा के नाम से ऐड हो गया। I hope this is clear. अब मैम देखो तीन जगत ऐड हो गए, किसने किया? ई हैकल ने किया, क्या किया? प्रोटिस्टा किया। इसके बाद आएगा चार जगत का वर्गीकरण। हम पांच जगत पढ़ते आए ना, पांचवा तो आता ही आता है जिसे हम आज के टाइम में एक्सेप्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले धीरे धीरे करके वो पांचवा बना कैसे, वो अपने को समझना है। तो पहले बने दो, फिर बने तीन। अब heading kingdom classification, next heading four kingdom classification, बोले तो चार जगत का वर्गीकरण, चार जगत का वर्गीकरण। इसमें मैम क्या होगा? देखो भाई, एक तरफ प्लांट्स हम लेके चले थे तो प्लांट्स हमें पता ही है, एनिमल्स हमें पता ही है कि मैम ये तो आ ही गए थे। फिर हमने तीसरे जगत में प्रोटिस्टा को भी ऐड कर लिया था, हमने कहा अमीबा पैरामीशियम जैसे कुछ आ जाएंगे तो प्रोटिस्टा इसको हम बोल देते हैं। अब इसमें चौथा ऐसा क्या आया? चौथा ऐसा क्या आया? प्लांट्स आ गए थे, पादप जंतु आ गए थे, प्रोटिस्टा आ गए थे, मगर मैम फोर्थ जो आया है उसको हम नाम देते हैं मोनेरा। क्या नाम देंगे भाई? मोनेरा। इंपॉर्टेंट क्या है ये? मोनेरा जगत। मोनेरा जगत का नाम अगर आए तो सीधा सीधा बोलेंगे इसके अंदर क्या होगा? इसके अंदर सभी जीवाणु उपस्थित होंगे, सारे के सारे बैक्टीरिया किसमें आते हैं? मोनेरा जगत के अंदर आते हैं। कुछ और नहीं याद रखना अपने को, सिर्फ मोनेरा जगत का नाम और बैक्टीरिया के साथ हमें लिंक करना है कि मोनेरा जगत है मतलब बैक्टीरिया जो है वो यहाँ पर देखा जाएगा। Is this clear? बिल्कुल, मोनेरा के साथ बैक्टीरिया आ जाएगा। ये किसने दिया? तो मैम ये 1956 में, ठीक है, यहाँ पर लिख लेना, ये कोपलैंड नाम के साइंटिस्ट थे, इन्होंने दिया था 1956 में, ठीक है, कोपलैंड 1956 में। क्लियर? किसने दिया ये मोनेरा शब्द? किसने दिया? मतलब ये जगत का इंट्रोडक्शन किसने कराया? कोपलैंड साहब ने यहाँ पर कराया। अब मुझे सम, सिंपल सा एक क्वेश्चन बताओ कि मैम देखो हमने इतनी कहानी पढ़ ली, आपने बोला प्लांट्स कैसे होते हैं? यूकैरियोटिक होते हैं। एनिमल्स कैसे होते हैं? यूकैरियोटिक होते हैं। प्रोटिस्टा कैसे होते हैं? यूकैरियोटिक होते हैं। मुनेरा कैसा होगा? मुनेरा कैसा होगा भाई? फटाफट से आंसर करो। देखो जब हम पूरे प्लांट्स के बारे में पढ़ते हैं या जब हम ये वाला चैप्टर पढ़ते हैं ना, तो स्टूडेंट्स को लगता है अरे यार इसमें इंटरेस्ट नहीं आ रहा, तुम्हें चाहिए जीवन में एंटरटेनमेंट। बेटा पेपर में जब आएगा ना तो यही एंटरटेनमेंट याद आएगा, फिर मैम जो इंपॉर्टेंट चीज़ें पढ़ा रही थी, ठीक है। तो इसलिए इसको थोड़ा ध्यान से पढ़ लो क्योंकि ये सारी चीज़ें आपके सवाल कई सारे बनते हैं। एनिमल किंगडम से भी इस बार सीजीएल मेंस में भी क्वेश्चन आया, प्रीलिम्स में भी आया, तो हम सब पढ़ेंगे और अच्छे से पढ़ेंगे। कोई दिक्कत लग रही है जल्दी से एक थम्स अप का साइन शेयर करो फटाफट से। हाँ भाई एस्ट्रोफिजिक्स तो नहीं लग रही कि मैम नहीं नहीं मुझे क्या क्या पढ़ना पड़ रहा है, है ना, मैं तो पूरी यहाँ पर आज साइंटिस्ट बन के ही जाऊंगा, ऐसा तो नहीं लग रहा है। तो प्रोटिस्टा क्या है? सिंपल है, यूकैरियोटिक नहीं है ये, प्रोकैरियोटिक है। प्रोकैरियोटिक है। कैसा दिखाई देगा? एकल कोशिकीय, मतलब यूनिसेल्युलर। प्रोकैरियोटिक मैंने आपको पहले भी बताए थे, जो प्रिमिटिव होते हैं, जो प्राथमिक होते हैं, जो प्राथमिक जीव होते हैं, जिनके अंदर ज़्यादा एडवांसमेंट नहीं है, जिनके अंदर न्यूक्लियस ढंग से नहीं बना हुआ, ज़्यादा मेम्ब्रेन्स नहीं बनी हुई हैं, ये सारी चीज़ें अपने को यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। Clear? So prokaryotic and unicellular देखने को मिलेंगे। यूनिसेल्युलर मतलब एकल कोशिकीय, बैक्टीरिया होगा तो एक कोशिका वाला ही दिखाई देता है। सारे के सारे जितने बैक्टीरिया आप लोग देखते हो ये सब किस में आ जाएंगे? चार जगत के अंदर कुछ इस प्रकार से आपको दिखाई देंगे। ये देखो, ये दिख रहा मैम मुझे बैक्टीरिया, जो किस में आता है? किंगडम मोनेरा में आता है। ये पूरी इसकी एक सिंगल बॉडी आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है, देखिए जरा ध्यान से। बोलो भाई, बात समझ में आई? तो क्या है ये सिंगल एक सिंगल एक कोशिका मुझे यहाँ पर दिख रही है, एक सिंगल कोशिका दिखाई दे रही है। इसके ऊपर ये फ्लैजिला निकले हुए होते हैं जिसकी मदद से बैक्टीरिया चल पाता है और तुम्हारी बॉडी में जाके इन्फेक्शन करा देता है। फिर तुम खाते हो एंटीबायोटिक्स। तो दिस इज किंगडम मोनेरा, जिसमें पूरे मोनेरा जगत में सारे के सारे बैक्टीरिया हम पढ़ते हैं। इसी बैक्टीरिया के साथ हम किसकी बात करते हैं? हमारी एक नील हरित शैवाल की। कुछ ऐसे छोटे छोटे रॉड लाइक के स्ट्रक्चर्स होते हैं, आप बोलते हो हमारे आ, पानी, कोई भी रिवर बॉडी इस प्रकार की हो गई है, इसको कहा जाता है साइनोबैक्टीरिया हो गया है, ब्लू ग्रीन एल्गी है, नील हरित शैवाल है। इसको शैवाल भी इसीलिए कहा जाता है क्योंकि दिखाई देती है ऐसी शैवाल की तरह हरी हरी सी, वरना ये सब क्या है, बैक्टीरिया को हम साइनोबैक्टीरिया कहते हैं। क्लियर है? कोई समस्या किसी को यहाँ पर? तो बेटा ये अलग अलग जगत आपके बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो चार जगत किसने दिया? कोपलैंड ने। अपने को याद क्या रखना है? सबसे पहले दो जगत, दो जगत में प्लांट्स और एनिमल्स थे, किसने दिए? लीनियस साहब ने। तीन जगत, तीन जगत में क्या आया? प्रोटिस्टा ऐड हुआ। प्रोटिस्टा किसने दिया यहाँ पर? हमारे ई हेकल ने। फिर चार जगत, चार जगत में मुनेरा शब्द ऐड किया। मुनेरा क्या मतलब क्या है? बैक्टीरिया। बैक्टीरिया किसने ऐड किया? कोपलैंड साहब ने ऐड किया। अब आता है last and the final one, जिसे कहते हैं फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन, जो कि इस टाइम पर एक्सेप्टेबल है और सबसे ज़्यादा देखा जाता है, मतलब वही उसको हम मान करके चलते हैं। तो लास्ट लिखेंगे यहाँ पर फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन, पांच जगत का वर्गीकरण।
ठीक है, अब पांच जगत के वर्गीकरण में समझो जरा कौन कौन आएगा मैम। देखो मैम प्लांट्स तो हम शुरू से लेके चल रहे थे, होंगे ही होंगे। फिर हमने बात कर दी एनिमल्स की, होंगे ही होंगे। फिर उसके बाद हमने किसको ऐड किया, प्रोटिस्टा को ऐड कर दिया। फिर हम किसको लेकर आ गए, मुनेरा जगत को लेकर आ गए। और लास्ट हमारा जो ऐड होता है उसको हम नाम देते हैं फंजाई, या जिसको हिंदी में कहा जाता है कवक। ठीक है, जिसको कहा जाता है कवक। तो ये पांच अलग अलग जगत मुझे इसके अंदर दिखाई दिए, पादप, जंतु, प्रोटिस्टा, मोनेरा और कवक। ये मोनेरा जगत है, फिर आपका ये प्रोटिस्टा जगत आया, फिर हमारा ये जंतु जगत बना और ये हमारा प्लांट का प्लांट किंगडम बन गया। तो पांच किंगडम जो हम पढ़ते आते हैं ना, तो उसमें से आपके plant kingdom, animal kingdom, Protista, Monera and fungi, ये सारे के सारे किंगडम्स हम यहाँ पर देखते हैं। और ये पांच जगत में जो कवक ऐड किया गया या जो फाइनल हमने देखा, ये किसने दिया था, तो याद रखेंगे रॉबर्ट एच विटेकर। ठीक है, इन्होंने दिया। और कब दिया, 1969 में। मोस्ट इंपॉर्टेंटली आस्क्ड क्वेश्चन है, ठीक है, तो इसको कई बार पूछा गया है, अपना नोट कर लेंगे इसको फटाफट से कि भैया किसने दिया था, रॉबर्ट विटेकर ने यहाँ पर दिया था। रॉबर्ट विटेकर ने 1969 में। इसी को हम आज जो मोस्ट एक्सेप्टेबल है वो यही वाला देखा जाता है। अब तुम जितने कमेंट सेक्शन में बता रहे हो, अब ज़रा तीन चार सवालों के ऊपर नज़र मारेंगे और फिर देखते हैं किसके कितने सवाल सही होते हैं, है ना, किसके कितने सवाल यहाँ पर सही होते हैं। कहानी समझ में आई? ये है पांच में किंगडम फंजाई जो है ये मुख्य इंपॉर्टेंट हमारा यहाँ पर ऐड हुआ। आप कहते हो ना मैम ब्रेड के ऊपर फफूंद लग गई, अब गर्मियाँ आ गई, क्या करोगे? अगर तुम गलती से किसी ब्रेड के पैकेट को खुला छोड़ दो, रोटी को खुला छोड़ दो, एक दिन दो दिन, जहां वार्म एंड ह्यूमिड एनवायरनमेंट मिला, जहां गर्म तापमान उसको मिला, क्या हो जाएगा, वो खाने की चीज़ सड़ने लग जाएगी। अगर तुमने खुले में उसको गर्म एनवायरनमेंट में छोड़ दी है तो उसके ऊपर ग्रीन कलर की, ऑरेंज ग्रीन वाइट कलर की फफूंद लगनी शुरू हो जाए। तुम कहते हो यार खाना खराब हो गया, उस पर क्या लगी है, फफूंद लगी है, वो क्या है, कवक है। ये कवक भी बड़ी इंटरेस्टिंग है। एक कवक तो तुम खुद खाते हो जिसे मशरूम कहते हो, वो भी कवक है जिसे तुम खुद ही खाते हो, ठीक है, तो वो भी हमारी कवक है। ब्रेड पे लगने वाली फफूंद भी हमारी कवक है। जो तुम इडली डोसा बैटर बनाते हो उसके अंदर कहते हो खमीर उठने दो, वो भी कवक है। कहते हैं मम्मी डोसा बना दो या आप भटूरे सेक दो, अब भटूरे तो सेकेंगे बेटा, लेकिन उसके लिए मैदा में खमीर उठाना है, तो वो जो बन रहा है ईस्ट खमीर, वो भी एक प्रकार की कवक दिखाई देती है।
बड़े चाव से खाते हैं मैम। ब्रेड को सॉफ्ट एंड फ्लफी बना देती है, भटूरों को सॉफ्ट एंड कुरकुरा सा बना देती है, है ना। फिर उसको बढ़िया तरीके से सिखवा के, और छोले भटूरे का तो मज़ा ही अलग हो जाता है तुम्हारा। तो बेटा वो सब भी हमारी क्या है, फफूंद दिखाई दे रही है। सो ये था पांच जगत का वर्गीकरण जिसके अंदर हमने कवक का इंट्रोडक्शन किया। मुनेरा में क्या आया था, बैक्टीरिया आया था। प्रोटिस्टा में क्या आया, अमीबा, पैरामीशियम, प्लाज्मोडियम, यूग्लीना, ये सब दिखाई दिए। प्लांट्स के अंदर सारे प्लांट्स और एनिमल्स के अंदर सारे के सारे एनिमल्स दिखाई देते हैं। कोई समस्या लगी इसके अंदर तो मुझे एक बार जल्दी से बताएंगे। Is this clear? सबको समझ आया? तो मैम जल्दी से एक बार सेशन को शेयर वेयर भी करते रहेंगे, है ना। और इसके बाद ना, कहने को ये एक्सेप्टेबल है, कहने को इसके आगे हम कहानी नहीं लेके जाते, लेकिन हाँ इसके साथ साथ में एक चीज़ और हमें देखने को मिलती है। जब सिक्स किंगडम क्लासिफिकेशन बना, क्या बना, छह जगत का वर्गीकरण। कहने को इतना काम का नहीं है, बट हाँ उसको हम पढ़ लेंगे गलती से अगर आपके एग्जाम में पूछ लिया जाए तो। नेक्स्ट एक हेडिंग डाल लेना छोटी सी, six kingdom classification, six kingdom classification, छह जगत का वर्गीकरण। अब इस छह जगत में क्या नया ऐड हुआ होगा, देखो ध्यान से सुनो। यहां पर मैम चार चीजें सेम थी, प्लांट्स भी थे, एनिमल्स भी थे, फिर हमारा जो कवक था वो भी था, फिर अगर मैं बात करूं प्रोटिस्टा की वो भी थे, लेकिन मैम इसके अंदर जो बैक्टीरिया था ना उसको मैंने दो भागों में बांट दिया। मैंने क्या किया, मोनेरा जगत में बैक्टीरिया आ रहे थे, मैंने उसको दो प्रकार के बैक्टीरिया के अंदर बांटा, एक सच्चा बैक्टीरिया और एक झूठा बैक्टीरिया। मतलब आप कह सकते हो एक you bacteria और एक आर्किया बैक्टीरिया। आगे पढ़ेंगे डिटेल में, लेकिन अभी के लिए इनके नाम नोट कर लो। आगे सब कुछ पढ़ेंगे डिटेल में, लेकिन अभी के लिए इनके नाम जो है उसको नोट कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने मोनेरा जगत के बैक्टीरिया की जगह क्या कर दिया, दो अलग अलग भागों में इसको बांट दिया, यू और आर्किया बैक्टीरिया। बोलो कोई दिक्कत? ये और ये, इससे बन गया ये छह जगत का क्लासिफिकेशन। क्या बना? सिक्स किंगडम क्लासिफिकेशन यहाँ पर ये बन गया। इसको किसने दिया था? तो नाम याद रखेंगे, by Gray and Doolittle, Gray व डूलिटल द्वारा। ज्यादा डेप्थ में नहीं पूछेगा, बट हाँ इतना नाम हमें पता होना चाहिए कि किसने दिया था और कब दिया था, किसने दिया था और क्या दिया था। तो ये बेसिक सी चीजें आप लोग याद रखेंगे। दो तीन चार पाँच छः, छः के बाद सातवां जगत कोई नहीं आया था, एक आठवां जगत भी बना था, ठीक है, कैवेलियर और स्मिथ ने दिया था, तो उसको सिर्फ नाम उसका भी यहाँ पर लिख लेना चाहूँ तो।
चलो इसका भी नाम एक बार लिख लेना, एट किंगडम, सातवां नहीं आया था, एट किंगडम क्लासिफिकेशन, ठीक है, जो किसने दिया था अपने को, कैवेलियर एंड स्मिथ। क्लियर? तो लास्ट में एक इसको भी आप लोग क्या करेंगे, ऐड कर लेंगे। अच्छा वो राज्य ही क्या है, बहुत बढ़िया कह रहे हो भाई, बहुत बढ़िया। जब पेपर में आएगा ना तो फिर यही याद करोगे, राधिका मैम आपने बताया तो था यार, ये तभी पढ़ लेता या तो अच्छा हो जाता है ना, तभी पढ़ लेता तो मैम कितना मैं खुश नसीब होता जो मेरी चीज़ें समझ में आ जाती, मैं तभी चीज़ों को अच्छे से हल करके आ पाता। लेकिन नहीं, सुनना कहाँ होता है मैम हमें किसी की। हम अगर ध्यान से टीचर को सुन लें कि वो क्यों चाह रहा है, मतलब टीचर क्यों दो दो घंटे चार चार घंटे तुम्हारे लिए एक एक चीज़ बहुत बेसिक से एक्सप्लेन करने का प्रयास करता है कि आपको चीज़ें क्लियर हो जाएं। लेकिन नहीं मैडम, करना क्या है, हमें तो ए का बी, पहले का दूसरा, तीसरे का चौथा यही करके आना है, हमने तो रट्टा ही मार के जाना है, तो फिर क्या काम चलेगा। अब तुम देखना जब तुम इस टॉपिक से क्वेश्चंस को लगाओगे तो तुम्हें और ज़्यादा कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि आखिर जब थ्योरी मैंने पढ़ ली, अब बताओ लगा के दिखाओ अब कौन सा सवाल आ रहा है सामने। तो इसी प्रकार से जब आप हमेशा याद रखना, जब भी आप पढ़ कर के कोई चीज़ अटेम्प्ट करते हो तो आपको चीज़ें और ज़्यादा क्लियर हो जाती हैं। ऐसा नहीं है कि हमने बस इतना ही करना है, अभी हमने ये वाला पोर्शन किया है, अब हम क्या करेंगे, पूरे अलग अलग प्लांट किंगडम को पढ़ेंगे, एनिमल किंगडम को पढ़ेंगे, प्रोटिस्टा किंगडम को पढ़ेंगे, मुनेरा किंगडम को पढ़ेंगे और कवक किंगडम किंगडम फंजाई को भी यहाँ पर हम पढ़ेंगे कि इनकी क्या विशेषताएं हैं, किस आधार पे हमने इन पांचों को अलग अलग वर्गीकृत किया है, बिकॉज ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इस टॉपिक से भी क्वेश्चंस आते हैं और आप लोगों के क्वेश्चन एनिमल और प्लांट किंगडम से स्पेसिफिकली अलग से पूछे जाते हैं। तो हल्के में तो मैम हमें कुछ भी नहीं लेना है, ठीक है। आ जाओ ज़रा कुछ क्वेश्चंस को लगा करके देखते हैं कि आपके इस टॉपिक से क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ पर बन सकते हैं। एक मुझे थम्स अप का साइन शेयर करो कि मैम इतनी कहानी हमें कोई दिक्कत समस्या नहीं लगी, इज एवरीथिंग ओके? चलो अब कुछ क्वेश्चंस को लगा करके देखते हैं कि आखिर तुम क्या उत्तर दोगे इसका। पहला सवाल है, टेक्सोनॉमी एक विज्ञान की शाखा है जो किससे संबंधित हमें दिखाई दे रही है? आकृति विज्ञान से, एनाटॉमी से, मॉर्फोलॉजी से, वर्गीकरण से या अर्थशास्त्र का उपयोग करता है? जल्दी से बताएंगे भाई। आपको वर्गीकरण की जो शाखा है इसके अंदर क्या दिखाई देता है, मतलब टेक्सोनॉमी जो विज्ञान की शाखा है ये किससे संबंधित दिखाई देती है? क्विकली।
यही तो फर्क है मैम, क्या करें। Very good. Taxonomy, taxonomy दोनों के अंदर समूह का जो कंप्लीट वर्गीकरण हम करते हैं ना, वर्ड से ही हम मतलब समझ गए, टेक्सो प्लस नोमी। क्या बताया था इसके अंदर? क्लासिफिकेशन हम करते हैं, वर्गीकरण जो है वो हम यहाँ पर करते हैं। टेक्सा मतलब समूह, और फिर इनका क्या करेंगे हम, नामकरण करेंगे, इनकी स्टडी करेंगे, इनको वर्गीकृत करेंगे, इनका क्लासिफिकेशन करेंगे। That is the branch of science जिसके अंदर हम इसे पढ़ते हैं। क्लियर? बिल्कुल बिल्कुल, वर्गीकरण इसका सही उत्तर हो जाएगा। बहुत खूबसूरत। अब जरा अगले सवाल पर आओ और अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं। आपसे पूछ रहा है द बुक जेनेरा प्लांटेरम पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई थी? Linnaeus, Bentham and Hooker, Engler और प्रांटल, या फिर डी ऑप्शन कह रहा है हचिनसन। डी ऑप्शन कह रहा है हचिनसन। जल्दी से बताएंगे किसके द्वारा जेनेरा प्लांटेरम नाम की किताब जो है वो लिखी गई थी। This book was written by, Genera Plantarum है, स्पीशीज प्लांटेरम है, या आपसे बात करी जाए फिलोसोफिया बोटानिका की चार किताबें मैंने आपको बताई, वो चारों किताबें लीनियस साहब के द्वारा लिखी गई थी। अगर हिस्टोरिया की बात करता, हिस्टोरिया एनिमेलियम या प्लांटेरम, तो तब हम थियोफ्रेस्टस या एरिस्टोटल की बात करते। यहाँ सीधा स्पष्ट रूप से जेनेरा प्लांटेरम कह दे, इसके अलावा तुमसे नाम दे दे स्पीशीज प्लांटेरम, ठीक है, या तुमसे बोल दे सिस्टमा नेचुरी, या आपको बोल दे फिलोसोफिया बोटैनिका। ये सब के सब किसने दिए थे? ये सारी की सारी किताबें, ये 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 और ये ये सब हमारे लीनियस जो फादर ऑफ टेक्सोनॉमी है इनके द्वारा दिया गया था, इन्हीं के द्वारा दिया गया था। हाँ जी बिल्कुल सही। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है देखेंगे जरा। हम्म बताओ भाई, पौधे जानवरों से भिन्न होते हैं किस प्रकार से? उनके अंदर लोकोमोशन होती है, गतिशीलता होती है, मेटाबॉलिज्म है, लोकलाइज्ड ग्रोथ है, स्थानीयकृत विकास है, या फिर कैटाबॉलिज्म जिसे हम कहते हैं उपचय। ठीक है, किस वजह से हमें ये अलग अलग दिखाई दे रहे हैं? प्लांट्स और एनिमल्स में बेसिक डिफरेंस क्या है जो हम उनके बीच में अंतर पता कर सकते हैं? क्या है वो अंतर? प्लांट्स हैं, एनिमल्स हैं, तो मैम देखो प्लांट्स चल पाते हैं, वो प्लांट्स नहीं चल पाते और एनिमल्स चलते हैं, इनके अंदर गतिशीलता दिखाई देती है। सो आंसर क्या हो जाएगा? लोकोमोशन, जो इनके अंदर गतिशीलता होती है, गतिशीलता होती है, ये मूव कर पाते हैं एनिमल्स, लेकिन प्लांट्स मूव नहीं कर पाते। प्लांट्स अपनी जगह पर स्थिर रहते हैं, अपना खाना खुद बनाते हैं, and they are not able to move, इन्हें इमोटाइल कहा जाता है। Correct answer is option number A. बिल्कुल सही पहचाने, बिल्कुल सही पहचाने भैया। चलो तो इसी बात पे ज़रा अगला ऑप्शन बताओ, अगला क्वेश्चन बताओ।
केंद्रक। आपसे कह रहा है किसकी उपस्थिति पादप कोशिकाओं को जंतु कोशिकाओं से अलग करती है। हम ऑलरेडी सेल पढ़ चुके हैं, प्लांट एनिमल सेल बहुत अच्छे से पढ़ चुके हैं, रिवीजन नहीं किए हो तो करते रहना क्योंकि आना तो है मैम ये पेपर के अंदर। तो किसकी उपस्थिति प्लांट सेल और एनिमल सेल में विभाजन या अंतर हमें बताती है कि ये दोनों अलग अलग होते हैं? Chloroplast, cell wall, cell membrane या फिर न्यूक्लियस, या फिर न्यूक्लियस। जल्दी से आंसर करेंगे। ऐसा क्या है जो दोनों के अंदर अलग अलग दिखाई दे रहा है? सेल वॉल। बेटा क्लोरोप्लास्ट मैंने तब भी बताया था दोनों में होगा, लेकिन किसी में बहुत कम मात्रा में, किसी में बहुत ज़्यादा मात्रा में। लवक की जब बात करी थी, प्लास्टिड्स की जब बात करी थी हमने, तो it is found in both the cells, plant cell as well as animal cell. देखा, कहा था बहकोगे, हाँ भाई बोला था बहकोगे और बहक गए तुम। प्लांट सेल में देखो प्लास्टिड्स जो होते हैं ना, ये हरित लवक इसके अंदर ही तो आते हैं, लवक के अंदर। तो प्लास्टिड्स के अंदर आते हैं हमारे क्लोरोप्लास्ट, इसमें आया हमारा हरित लवक, इसी के अंदर होता है क्लोरोफिल। तो हालांकि ये प्लास्टिड्स दोनों में होते हैं, बट किसी में बहुत कम और किसी में बहुत ज़्यादा। लेकिन सेल वॉल की बात करूं तो सेल वॉल कोशिका भित्ति केवल प्लांट्स के अंदर होती है जो कि सेल्यूलोज की बनी हुई होती है, ठीक है। सेल्यूलोज किसमें होगी? केवल पादप के अंदर। सो आंसर क्या हो जाएगा हमारा? कोशिका भित्ति ही है जो अंतर करा रही है। प्लांट्स के अंदर सेल वॉल भी है और सेल की मेम्ब्रेन भी है, लेकिन एनिमल्स के अंदर केवल क्या है, एक सेल मेम्ब्रेन है, बीच में नाभिक है और बाकी के सारे के सारे कोशिकांग अलग अलग दिखाई दे रहे हैं। क्लियर है बात, समझ पा रहे हो? नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करिए। पांच साम्राज्य का वर्गीकरण का प्रस्ताव किसने दिया था, बताइए जरा।
अभी आवाज आ रही है सभी को? अभी आवाज आ रही है सभी को? बेटा पिछले क्वेश्चन में हम लोगों ने जो बात करी थी वो हमने बात करी थी कि पांच साम्राज्य का वर्गीकरण 1969 में Monera, Protista, Fungi, plant, animal, ये सब आपके आर एच विटेकर साहब ने दिया था। अभी सबको आवाज प्रॉपर्ली आ रही है ना? हाँ जी। इसके बाद हमने आपसे बात करी कि भाई देखो ठीक है, इन्होंने पांच जगत का वर्गीकरण दिया, अब बताओ कि ये जो आलू टमाटर बैंगन है, मुद्दा क्या है कि देखो मैम सोलेनम ट्यूबरोसम, सोलेनम मिलोनजेना, ठीक है, होता क्या है, सोलेनम ट्यूबरोसम है, मिलोनजेना है। आलू की बात करें, टमाटर की बात करें, बैंगन की बात करें, इनकी ये जीनस जो है वो तो मुझे सेम दिखाई दे रही है, लेकिन इनकी स्पीशीज जो है वो मुझे अलग अलग दिखाई दे रही है। तो ट्यूबरोसम अलग है, मिलनजोना अलग है, ये आलू की है, ये तुम्हारी बैंगन की है, सोलेनम ट्यूबरोसम, सोलेनम लाइकोपर्सिकम एस्कुलेंटम, ये हमारी टमाटर की हो जाएगी। तो मुख्य तौर पे सोलेनम इनका जीनस है और बाकी इनकी अलग अलग स्पीशीज हैं। जीनस तीनों का सेम दिखाई दे रहा है, सोलेनम दिखाई दे रहा है। ये तीनों आपके अलग अलग प्रजातियों में, अलग अलग स्पीशीज में आती है, लेकिन इनका जीनस जो है वो लगभग मुझे यहाँ पर सेम समान जो है वो दिखाई देता है। बिल्कुल सही भाई, बिल्कुल सही, क्लियर। तो ऐसे कॉन्सेप्ट्स अभी बाकी जितने भी इंपॉर्टेंट साइंटिफिक नेम्स है ना वो सबकी पीडीएफ मैं आपकी अपलोड करवा दूंगी, तो आप उसको एक बार रिवाइज कर लेना जो भी इंपॉर्टेंट है। करेक्ट। सारे तो अपने को नहीं याद करने, लेकिन हाँ जो प्रीवियस ईयर से आपके रिलेटेड हैं उनको ज़रूर याद करेंगे।
एंड एक अगला question, botanical survey of India कहाँ पर स्थित है? ठीक है, ये थोड़ा सा तुम्हारे स्टैटिक जीके से रिलेटेड क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का आंसर आज आप लोग मुझे बताने वाले हो होमवर्क के अंदर कि आपका ये जो भारतीय वानस्पतिक सर्वेक्षण का मुख्यालय है ये कहाँ पर स्थित है। This is your homework question. Lucknow में है, कोलकाता है, दार्जिलिंग है या कहाँ पर है, इसको आप मुझे बताने वाले हैं होमवर्क में। अब मुझे एक बार जल्दी से बताओ, आप लोगों को सभी चीज़ें यहाँ पर क्लियर हुई, कोई दिक्कत कोई समस्या किसी को लगी, एक बार मुझे फटाफट से बताएंगे। ये चैप्टर कहने को मैम देखो थोड़ा सा ना हमें अच्छे से इसको लेकर के चलना है, लेकिन पहले ही घबराना नहीं है, पहले ही अपने को घबराना जो है वो नहीं है यहाँ पे, ठीक है, पहले ही अपने को घबराना नहीं है। तो अब आप क्या करोगे, इस होमवर्क क्वेश्चन का आंसर मुझे बताने वाले हो होमवर्क के अंदर, क्लास खत्म होने के बाद ऑफलाइन कमेंट में। और आपको बता दूं, SSC CGL pre target batch अगर आप में से किसी ने भी अभी तक एनरोल नहीं किया है तो इस टारगेट बैच की क्लासेस 10 मार्च से स्टार्ट हो चुकी हैं, जिसके अंदर आपके सभी बेस्ट टू बेस्ट फैकल्टीज़ आपको कंप्लीट कंटेंट सीजीएल की तैयारी के लिए दे रहे हैं। तो अगर आप भी चाहते हैं एनरोल करना तो भैया जल्दी से अपने कोर्सेज में एनरोल करो, अपनी तैयारी को स्टार्ट करो। बाकी मैम आपकी यहीं ए टू जेड बैच में डेली शाम को छः बजे आप लोगों को सेम टाइम सेम जगह पर मिलने वाली है। लेकिन हाँ, साथ आपने भी निभाना होगा, क्योंकि कंसिस्टेंसी मैटर करती है। आज पढ़ रहे हो कल छुट्टी मारोगे, कोई मतलब नहीं है मैम। हमें डेली पढ़ना है, चाहे थोड़ा थोड़ा पढ़े लेकिन डेली पढ़ना है, हमें रेगुलर बेसिस पे पढ़ना है। इसी तरीके से टॉपिक को पढ़ेंगे, क्वेश्चंस को लगाएंगे और हंसते मुस्कुराते हुए अपने पूरे सिलेबस को यूं ही हम करने वाले हैं। इसके बाद कल के सेशन में हम प्लांट और एनिमल किंगडम की भी शुरुआत करेंगे। किंगडम मुनेरा क्या है, प्रोटिस्टा क्या है, ये सारी चीज़ें कल हम वहाँ पर पढ़ने वाले हैं। So I hope you guys like this session. बाकी एक ही बात आप लोगों से कहूँगी बेटा, जीवन में बहुत सारे ऐसे मुकाम आएंगे जहाँ पर तुम्हें लगेगा नहीं हो पा रहा मैम, पीछे मत हटना। घबरा के पीछे हटने से कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, तुम्हें लड़ना होगा, डटना होगा और उस मंजिल को पाना होगा। वो तुम ही हो जो कर सकते हो। So stay happy, stay blessed, अच्छे से अपनी तैयारी करें। मिलेंगे आप लोगों से नेक्स्ट सेशन में। क्लास कैसी लगी है मुझे ऑफलाइन कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। Till then have a very good day.